साथियों, आप सभी का इस प्लेटफॉर्म पर स्वागत है। यहाँ पर हम लोग GhatanaChakra पब्लिकेशन के द्वारा जो दृष्टि 2023 नाम से करंट अफेयर की मैगजीन निकाली गई है, जिसमें 1 मई 2022 से लेकर 15 अप्रैल 2023 तक के करंट अफेयर को संकलित किया गया है, जो आपके आगामी सभी परीक्षाओं यूपीएससी, यूपीपीसीएस, एमपीपीसीएस, इन सभी के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो इसको यहाँ पर हम लोग कवर कर रहे हैं और आज के वीडियो में हम लोग जो है इसका अंतर्राष्ट्रीय परिदृश्य है, अंतर्राष्ट्रीय परिदृश्य जो है वो पाँच सेक्शन में कवर किया गया है। तो इसका जो पहला सेक्शन है वो है अंतर्राष्ट्रीय संबंध। तो उस अंतर्राष्ट्रीय संबंध को इस वीडियो में हम लोग कवर करेंगे। तो चलिए प्रारंभ करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं भारत जापान के बारे में। तो देखिए 20 से 21 मार्च 2023 के मध्य जापान के प्रधानमंत्री फूमियो किशिदा भारत की आधिकारिक यात्रा पर रहे। श्री किशिदा की यह भारत यात्रा अनौपचारिक थी अनौपचारिक थी और यह भारत जापान के मध्य वर्ष 2006 से आयोजित किए जा रहे वार्षिक द्विपक्षीय शिखर सम्मेलन का भाग नहीं थी। ज्ञातव्य है कि चौदहवां भारत जापान वार्षिक शिखर सम्मेलन मार्च 2022 में आयोजित किया गया था। उल्लेखनीय है कि वर्ष 2022 में भारत जापान राजनयिक संबंधों डिप्लोमेटिक रिलेशन की स्थापना की सत्तरवीं वर्षगांठ मनाई गई थी और वर्ष 2023 में जहां भारत जी ट्वेंटी का अध्यक्ष है, वहीं जापान जी सेवन का अध्यक्ष है। उल्लेखनीय है कि राष्ट्राध्यक्षों एवं शासन प्रमुखों का अट्ठारहवां जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन 9 से 10 दिसंबर 2023 के दौरान नई दिल्ली में आयोजित होगा, जबकि जी सेवन शिखर सम्मेलन 2023 19 से 21 मई 2023 के मध्य जापान के हिरोशिमा में आयोजित किया जाएगा। इस यात्रा के दौरान वर्ष 2023 को भारत जापान पर्यटन वर्ष के रूप में मनाने की घोषणा की गई है। भारत ऑस्ट्रेलिया के बारे में बात करें तो 8 से 11 मार्च 2023 के मध्य ऑस्ट्रेलिया के प्रधानमंत्री एंथोनी अल्बनीज ने भारत की राजकीय यात्रा संपन्न की। मई 2022 में ऑस्ट्रेलिया के प्रधानमंत्री का पद ग्रहण करने के बाद श्री एंथोनी अल्बनीज की यह यह भारत की पहली आधिकारिक यात्रा थी। 8 मार्च 2023 को होली के दिन श्री अल्बनीज अपनी भारत यात्रा पर गुजरात के अहमदाबाद पहुंचे और 9 मार्च को इनकी जो है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ अहमदाबाद के नरेंद्र मोदी स्टेडियम में भारत एवं ऑस्ट्रेलिया के मध्य खेले गए बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी के चौथे एवं अंतिम टेस्ट मैच के दौरान ये दोनों वहां पर उपस्थित थे। और 9 मार्च 2023 को श्री अल्बनीज ने मुंबई का दौरा किया। 10 मार्च 2023 को दोनों देशों के प्रधानमंत्रियों के मध्य नई दिल्ली में प्रथम भारत ऑस्ट्रेलिया वार्षिक शिखर सम्मेलन का आयोजन किया गया। इस यात्रा के दौरान दोनों देशों के मध्य निम्न चार दस्तावेजों का आदान प्रदान किया गया। ये चार दस्तावेज कौन से हैं? पहला है ऑडियो विजुअल सह उत्पादन समझौता, दूसरा है खेलों में सहयोग पर समझौता ज्ञापन, तीसरा है नवाचार में सहयोग बढ़ाने हेतु भारत के अटल इनोवेशन मिशन तथा ऑस्ट्रेलिया के राष्ट्रमंडल वैज्ञानिक एवं औद्योगिक अनुसंधान संगठन के मध्य आशय आशय पत्र, और चौथा है दो कार्यबलों टास्क फोर्स, यथा पहला सोलर टास्क फोर्स और दूसरा है हरित हाइड्रोजन टास्क फोर्स की स्थापना। भारत एवं ऑस्ट्रेलिया के के नवाचार परितंत्रों इनोवेशन इकोसिस्टम को एक साथ लाने के उद्देश्य भारत ऑस्ट्रेलिया नवाचार एवं प्रौद्योगिकी चुनौती India Australia innovation technology challenge की घोषणा की गई है। एक मार्च 2023 को 15 दिवसीय प्रथम जनरल प्रथम जनरल रावत भारत ऑस्ट्रेलिया युवा अधिकारी रक्षा विनिमय कार्यक्रम का आरंभ हुआ था। 2 मार्च 2023 को योग्यताओं को पारस्परिक मान्यता देने हेतु भारत एवं ऑस्ट्रेलिया के मध्य एक ढांचागत तंत्र फ्रेमवर्क मैकेनिज्म पर हस्ताक्षर किए गए थे। यह दोनों देशों के बीच छात्रों एवं पेशेवरों की आवाजाही को आसान बनाने में मदद करेगा। अब थोड़ा सा बात करते हैं डिकिन विश्वविद्यालय। भारत में अपनी शाखा खोलने वाला पहला विदेशी विश्वविद्यालय है। तीन मार्च 2023 को ऑस्ट्रेलिया के डिकिन विश्वविद्यालय को भारत में अपनी अंतर्राष्ट्रीय शाखा खोलने को की मंजूरी प्राप्त हुई है। यह पहला विदेशी विश्वविद्यालय जिसकी कोई शाखा भारत में स्थापित की जाएगी। तो ध्यान रखिएगा किस देश का है, तो ये आपका ऑस्ट्रेलिया का है। डिकन विश्वविद्यालय गिफ्ट सिटी गांधीनगर गुजरात में अपने अंतर्राष्ट्रीय शाखा परिसर की स्थापना करेगा। इसकी स्थापना हेतु मंजूरी अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय सेवा केंद्र प्राधिकरण international financial services centre authority IFSCA द्वारा प्रदान की गई है। उल्लेखनीय है कि अक्टूबर 2022 में IFSCA ने अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय सेवा केंद्र प्राधिकरण, अंतर्राष्ट्रीय शाखा परिसरों और अपतटीय शिक्षा केंद्रों की स्थापना और संचालन विनियमन 2022 को अधिसूचित किया था। अब बात करते हैं भारत ऑस्ट्रेलिया ECTA के बारे में। तो देखिए ये क्या है, India Australia economic cooperation and trade agreement, इसी को भारत ऑस्ट्रेलिया ECTA कहते हैं। 29 दिसंबर 2022 को भारत ऑस्ट्रेलिया आर्थिक सहयोग और व्यापार समझौता लागू हो गया। ध्यातव्य है कि भारत एवं ऑस्ट्रेलिया के बीच आर्थिक सहयोग और व्यापार समझौता, जिसे भारत ऑस्ट्रेलिया ECTA कहा गया, 2 अप्रैल 2022 को हस्ताक्षरित हुआ था हस्ताक्षरित हुआ था। भारत ने वर्ष 2022 के दौरान दो व्यापार समझौतों को प्रभावी बनाने का अद्वितीय गौरव हासिल किया है। उल्लेखनीय है कि भारत ऑस्ट्रेलिया ECTA से पूर्व 1 मई 2022 को भारत UAE संयुक्त अरब अमीरात व्यापक आर्थिक साझेदारी समझौता लागू हुआ था। CEPA comprehensive economic partnership agreement लागू हुआ था। यह एक दशक से भी अधिक की अवधि के बाद किसी विकसित देश के साथ किसी विकसित देश के साथ भारत का पहला व्यापार समझौता है। ऑस्ट्रेलिया विकसित देश है। उल्लेखनीय है कि इससे पूर्व भारत ने वर्ष 2011 में जापान के साथ व्यापक आर्थिक भागीदारी समझौता कॉम्प्रिहेंसिव इकोनॉमिक पार्टनरशिप एग्रीमेंट पर हस्ताक्षर किया था। ECTA के लागू होने से सभी टैरिफ लाइनों पर शून्य सीमा शुल्क, जीरो कस्टम ड्यूटी के साथ भारतीय वस्तुओं को ऑस्ट्रेलियाई बाजार तक पहुंच प्राप्त होगी। मूल्य के संदर्भ में नौ नब्बे प्रतिशत ऑस्ट्रेलियाई निर्यात को भारतीय बाजार में शुल्क मुक्त पहुंच, जीरो ड्यूटी एक्सेस प्राप्त होगी। ECTA के तहत ऑस्ट्रेलिया भारतीय छात्रों को चार वर्ष तक की अवधि की पढ़ाई उपरांत कार्य visa, post study work visa उपलब्ध कराएगा। वहीं इससे ऑस्ट्रेलिया में अध्ययनरत एक लाख से अधिक भारतीय छात्रों को लाभ प्राप्त होगा। इस समझौते के परिणामस्वरूप सूचना प्रौद्योगिकी सेवाओं में दोहरा कराधान, डबल टैक्सेशन भी समाप्त हो जाएगा। उल्लेखनीय है कि ऑस्ट्रेलिया अपने घरेलू कराधान कानून में संशोधन के माध्यम से ऑस्ट्रेलिया को तकनीकी सेवाएं प्रदान करने वाली भारतीय फर्मों की ऑफशोर आय के कराधान को बंद करने पर सहमत हो गया है। भारत भूटान के बारे में बात करें तो 3 से 5 अप्रैल 2023 के मध्य भूटान नरेश जिग्मे खेसर नामग्याल वांगचुक ने भारत की आधिकारिक यात्रा संपन्न की।
उल्लेखनीय कि भारत भूटान की तेरहवीं पंचवर्षीय तेरहवीं पंचवर्षीय योजना ने सहयोग हेतु सहमत सहयोग हेतु सहमत हो गया है। भारत जो है भूटान की तेरहवीं पंचवर्षीय योजना में सहयोग हेतु सहमत हो गया है। उल्लेखनीय कि भूटान में भारत के सहयोग से मांग देंचू जल विद्युत परियोजना, जिसकी क्षमता जिसकी क्षमता 720 मेगावाट है, का निर्माण किया गया है, जिसे हाल ही में भूटान को सौंप दिया गया है। भूटान में भारत भूटान सहयोग के माध्यम से विकसित अन्य प्रमुख परियोजनाओं में पुनात सांगछू जल प्रथम जल विद्युत परियोजना 1200 मेगावाट की, इसके अतिरिक्त आपकी पुनात सांगछू द्वितीय जल विद्युत परियोजना 1020 मेगावाट की, खोलोंगछू जल विद्युत परियोजना 600 मेगावाट की, चूखा जल विद्युत परियोजना 336 मेगावाट की। उल्लेखनीय कि भारत एवं भूटान के मध्य एक ऐतिहासिक परियोजना के रूप में सीमा पारी रेल लिंक का निर्माण प्रस्तावित है। यह रेल लिंक कोकराझार असम के असम के कोकराझार को भूटान के गेलफू से जोड़ेगा, ये महत्वपूर्ण याद रखिएगा। यह भारत और भूटान के मध्य पहला रेल लिंक होगा। अगला है भारत इटली। देखिए तीन दो से तीन मार्च 2023 के मध्य इटली की प्रधानमंत्री जॉर्जिया मेलोनी ने भारत की राजकीय यात्रा संपन्न की। उनके साथ इटली के उप प्रधानमंत्री एंटोनियो तजानी एवं एक उच्च स्तरीय व्यापारिक प्रतिनिधिमंडल भी भारत यात्रा पर आया था। यह पाँच वर्षों के उपरांत अंतराल के बाद इटली के प्रधानमंत्री की भारत की पहली द्विपक्षीय यात्रा थी। उल्लेखनीय कि इसके पूर्व अक्टूबर 2018 में इटली के तत्कालीन प्रधानमंत्री गिउसेप्पे कॉन्टे ने भारत का दौरा किया था। यात्रा के दौरान सुश्री मेलोनी ने आठवें रायसीना संवाद 2023 में मुख्य अतिथि एवं मुख्य वक्ता के रूप में भाग लिया। उल्लेखनीय कि वर्ष 2023 में भारत एवं इटली के मध्य राजनयिक संबंधों की स्थापना की पचहत्तरवीं वर्षगांठ है। यात्रा के दौरान दोनों देशों के प्रधानमंत्रियों ने भारत इटली संबंधों की रणनीतिक भागीदारी के स्तर तक उन्नत करने का निर्णय लिया है। यात्रा के दौरान कुछ महत्वपूर्ण परिणाम जैसे कि विज्ञान, प्रौद्योगिकी एवं अकादमिक स्तंभ के अंतर्गत इटली इटली भारत में प्रशांत सामुद्रिक पहल में इटली जो है भारत प्रशांत सामुद्रिक पहल में शामिल हुआ है IPOI India Pacific Ocean Initiative में। दूसरा, प्रवासन एवं गतिशीलता पर आशय की घोषणा। तीसरा, भारत इटली स्टार्टअप ब्रिज की घोषणा। चौथा, रविंद्र भारती विश्वविद्यालय कोलकाता एवं कोलकाता स्थित इटली के वाणिज्य दूतावास के बीच M U M O U. Bharat Germany के बारे में बात करें तो देखिए 25 से 26 जनवरी 2023 के मध्य जर्मनी के चांसलर ओलाफ शोल्ज ने भारत की राजकीय यात्रा संपन्न की। अपनी भारत यात्रा पर 25 फरवरी को नई दिल्ली पहुँचने के बाद उन्होंने 26 जब 26 फरवरी 2023 को बेंगलुरु का दौरा किया। वर्तमान भूमिका में मतलब जर्मन चांसलर के रूप में श्री शोल्ज की यह पहली भारत यात्रा थी। उल्लेखनीय कि इससे पूर्व वे 2012 में हैमबर्ग शहर के मेयर के रूप में भारत आए थे। साथ ही यह वर्ष 2011 में द्विवार्षिक अंतर सरकारी परामर्श तंत्र के शुरू होने के बाद से किसी जर्मन चांसलर की पहली भारत यात्रा थी। इस यात्रा के दौरान दोनों देशों ने नवाचार एवं प्रौद्योगिकी पर सहयोग में वृद्धि हेतु एक विजन वक्तव्य पर सहमति व्यक्त की। भारत मिस्र के बारे में बात करें तो 24 से 27 जनवरी 2023 के मध्य मिस्र के राष्ट्रपति अब्देल फतेह अल सीसी ने भारत की राजकीय यात्रा संपन्न की। महत्वपूर्ण है, यह भारत की उनकी दूसरी राजकीय यात्रा थी। उल्लेखनीय कि इसके पूर्व श्री अब्देल फतेह अल सीसी अक्टूबर 2015 में तीसरे भारत अफ्रीका फोरम समिट में भाग लेने हेतु एवं सितंबर 2016 में राजकीय यात्रा पर भारत आए थे। तो देखिए 26 जनवरी 2023 को भारत के चौहत्तरवें गणतंत्र दिवस के अवसर पर श्री अब्देल फतेह अल सीसी मुख्य अतिथि के रूप में उपस्थित रहे। यह पहला अवसर था जब गणतंत्र दिवस के अवसर पर मिस्र के राष्ट्रपति को मुख्य अतिथि के रूप में आमंत्रित किया गया था। मिस्र की सेना की सैन्य टुकड़ी ने भी गणतंत्र दिवस परेड में पार्टिसिपेट किया। उल्लेखनीय कि वर्ष 2023 में भारत एवं मिस्र के बीच राजनयिक संबंधों की स्थापना के 75 वर्ष पूरे हो गए हैं। वर्ष 2022-23 में भारत की जी ट्वेंटी अध्यक्षता के दौरान मिस्र को अतिथि देश सॉरी अतिथि देश गेस्ट कंट्री के रूप में आमंत्रित किया गया है। यात्रा के दौरान भारत मिस्र संबंधों को रणनीतिक भागीदारी स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप तक उन्नत करने की घोषणा की गई है, जिसमें राजनयिक सुरक्षा, रक्षा, ऊर्जा एवं आर्थिक क्षेत्र शामिल है। यात्रा के दौरान विभिन्न क्षेत्रों में पाँच एमओयू पर सहमति हुई, जो इस प्रकार से पहला है साइबर सुरक्षा के क्षेत्र में, दूसरा सूचना प्रौद्योगिकी क्षेत्र में, तीसरा संस्कृत के क्षेत्र में, कल्चर के क्षेत्र में, चौथा है युवा मामले में सहयोग के क्षेत्र में, पांचवा है प्रसारण ब्रॉडकास्टिंग के सहयोग के क्षेत्र में। उल्लेखनीय कि भारत को सितंबर 2023 में प्रस्तावित मिस्र में त्रिसेवा अभ्यास tri services exercise bright star में भाग लेने हेतु आमंत्रित किया गया है। भारत बांग्लादेश के बारे में बात करें तो देखिए 5 से 8 सितंबर 2022 के मध्य बांग्लादेश की प्रधानमंत्री शेख हसीना ने भारत की राजकीय यात्रा संपन्न की। एक सेकंड। यात्रा के दौरान बांग्लादेश की प्रधानमंत्री ने 8 सितंबर 8 सितंबर 2022 को अजमेर में सूफी संत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह का भी दौरा किया। यात्रा के दौरान जल शक्ति मंत्रालय, भारत सरकार और जल संसाधन मंत्रालय बांग्लादेश सरकार के बीच भारत और बांग्लादेश की सीमा पर बहने वाली नदी कुशियारा से पानी की निकासी पर समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए गए। ध्यातव्य है कि कुशियारा नदी बराक नदी की शाखा है जो असम से होकर बांग्लादेश में प्रवाहित होती है। यात्रा के दौरान दोनों नेताओं द्वारा मैत्री ऊर्जा संयंत्र की प्रथम इकाई का अनावरण किया गया। उल्लेखनीय कि मैत्री ऊर्जा संयंत्र जो है 1320 मेगावाट का सुपर क्रिटिकल कोयला आधारित ताप ऊर्जा संयंत्र है, थर्मल पावर प्लांट है जो बांग्लादेश के खुलना डिवीजन के रामपाल में स्थित है। यह संयंत्र दो बिलियन डॉलर की अनुमानित लागत से स्थापित किया गया है, जिसमें 1.6 बिलियन डॉलर की भारतीय विकास सहायता शामिल है। इसके अतिरिक्त दोनों पक्षों द्वारा रूपसा रेल पुल का भी उद्घाटन किया गया। यह पाँच सौ पाँच दशमलव एक तीन किलोमीटर लंबा यह रेल पुल बांग्लादेश के मोगना पत्तन को खुलना से जोड़ता है, पाँच दशमलव एक तीन किलोमीटर। साथ ही यह पश्चिम बंगाल में पेट्रोपोल और गेडे में भारतीय सीमा तक भी कनेक्टिविटी प्रदान करता है। अब थोड़ा सा बात करते हैं भारत बांग्लादेश मैत्री पाइपलाइन के बारे में। तो देखिए 18 मार्च 2023 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी एवं बांग्लादेश के प्रधानमंत्री शेख हसीना ने संयुक्त रूप से वर्चुअल माध्यम से भारत बांग्लादेश मैत्री पाइपलाइन IVFP का उद्घाटन किया है। इस पाइपलाइन के निर्माण की आधारशिला सितंबर 2018 में रखी गई थी। यह जो भारत बांग्लादेश मैत्री पाइपलाइन IBFP है, भारत और बांग्लादेश के बीच पहली सीमा पार ऊर्जा पाइपलाइन पाइपलाइन है। इसमें बांग्लादेश को एक मिलियन मीट्रिक टन प्रतिवर्ष उच्च स्पीड डीजल को परिवहन करने की क्षमता है। यह पाइपलाइन नुमालीगढ़ रिफाइनरी लिमिटेड के सिलीगुड़ी स्थित विपणन टर्मिनल से बांग्लादेश पेट्रोलियम कॉरपोरेशन के पार्वतीपुर डिपो तक विस्तृत है। इस पाइपलाइन की लंबाई 131.57 किलोमीटर है। आपसे प्रश्न है कि नुमालीगढ़ रिफाइनरी किस राज्य में स्थित है, ये आपको बताना है कमेंट बॉक्स में। तो इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। प्रकरण वाले सेक्शन को यहाँ पर हम लोग इस वीडियो में कवर करेंगे। चलिए प्रारंभ करते हैं। पहला है टाइम हंड्रेड सर्वाधिक प्रभावशाली व्यक्ति 2023 के बारे में। तो देखिए 13 अप्रैल 2023 को टाइम मैगजीन के द्वारा वर्ष 2023 में विश्व के 100 सर्वाधिक प्रभावशाली व्यक्तियों की वार्षिक सूची जारी की गई। यह सूची का बीसवां संस्करण रहा है और वर्ष 2023 की टाइम हंड्रेड सूची में सर्वाधिक प्रभावशाली व्यक्तियों को छह श्रेणियों, कलाकार, प्रवर्तक, असाधारण व्यक्ति, नेता, आइकॉन तथा मार्गदर्शक के अंतर्गत रखा गया है। देखिए कलाकारों की श्रेणी में देखें तो मैक्सिकन अमेरिकी अभिनेत्री सलमा हायके तथा अमेरिकी अभिनेत्री ड्रू बैरीमोर सहित 19 व्यक्ति शामिल हैं। प्रवर्तक श्रेणी में शामिल प्रमुख व्यक्ति में किलियन एम्बापे, ये फ्रेंच के फुटबॉल प्लेयर हैं, तथा ईगा स्विटेक पोलैंड की टेनिस खिलाड़ी हैं, इनको शामिल किया गया, जो ही असाधारण व्यक्ति के तौर पर जो है इस श्रेणी में प्रमुख व्यक्ति में पद्म लक्ष्मी, भारतीय मूल की अमेरिकी लेखिका, अभिनेत्री, मॉडल व टेलीविजन होस्ट रही हैं। एलन मस्क, स्पेस एक्स के संस्थापक, ट्विटर के सीईओ लियोनेल मेसी, अर्जेंटीना के फुटबॉलर इत्यादि को शामिल किया गया। नेता के तौर पर लीडर श्रेणी में कुल 20 लोग शामिल हैं, जिनमें यूक्रेन के राष्ट्रपति की पत्नी ओलेना जेलेंस्का हैं, जो बाइडेन अमेरिकी राष्ट्रपति, बोला अहमद तिनुबू तिनुबू नाइजीरिया के नव निर्वाचित राष्ट्रपति, अमेरिकी वित्त मंत्री जेनेट एलन हैं, ये इत्यादि शामिल हैं। वहीं आइकॉन श्रेणी में कुल 15 लोगों को स्थान दिया गया है, जिसमें भारतीय अभिनेता शाहरुख खान शामिल हैं। मार्गदर्शक श्रेणी में भारतीय फिल्म निर्देशक एस एस राजमौली को शामिल किया गया है। फिनलैंड के बारे में, फिनलैंड नाटो का इकतीसवां सदस्य बन गया। तो ये NATO North Atlantic Treaty Organisation एक राजनीतिक एवं सैन्य गठबंधन है, जिसमें यूरोप एवं उत्तरी अमेरिका के इकतीस देश शामिल हैं। चार अप्रैल उन्नीस सौ उनचास को उत्तरी अटलांटिक संधि पर हस्ताक्षर के बाद के साथ नाटो की आधारशिला रखी गई उन्नीस सौ उनचास में। इस संधि को वाशिंगटन संधि के लोकप्रिय नाम से भी जाना जाता है। चार अप्रैल 2023 को फिनलैंड नाटो का नवीनतम इकतीसवां सदस्य बन गया है। इसके पूर्व उत्तरी मैसेडोनिया जो है नाटो का तीसरा सदस्य था। बेल्जियम में स्थित ब्रुसेल्स नाटो का मुख्यालय है। बेल्जियम के ब्रुसेल्स में नाटो का मुख्यालय है। मुख्यालय में अमेरिका के उत्तरी अटलांटिक संधि के अंगीकरण से संबंधित दस्तावेज जमा करने के साथ ही फिनलैंड नाटो का सदस्य बन गया। देखिए ज्ञातव्य है कि स्वीडन को भी वाशिंगटन संधि को स्वीकार करने के लिए आमंत्रित किया गया है।
ज्ञातव्य कि चार भागीदार देशों पार्टनर कंट्रीज ने नाटो की सदस्यता हेतु अपनी आकांक्षा घोषित की है। ये देश हैं बोस्नियो, बोस्नियो हर्जेगोविना, ये पूरा एक देश है, दूसरा है जॉर्जिया, तीसरा है स्वीडन, चौथा है यूक्रेन। ज्ञातव्य है कि उत्तरी अटलांटिक संधि के अनुच्छेद 10 में नाटो की सदस्यता प्राप्त करने संबंधी प्रावधान शामिल है। विश्व प्रसन्नता रिपोर्ट 2023 के बारे में बात करें तो 2012 में पहली बार यह विश्व प्रसन्नता रिपोर्ट जारी की गई थी। इसको जारी कौन करता है? तो संयुक्त राष्ट्र पोषणीय विकास समाधान नेटवर्क यूएनएसडीएसएन के द्वारा जारी किया जाता है। इसमें गैलप वर्ल्ड पोल के द्वारा डेटा, प्रदत्त डेटा का उपयोग किया जाता है। 20 मार्च 2023 को संयुक्त राष्ट्र सतत विकास समाधान नेटवर्क ने के द्वारा विश्व प्रसन्नता रिपोर्ट 2023 प्रकाशित की गई। यह इस रिपोर्ट का ग्यारहवां संस्करण है। इस रिपोर्ट में छह कारकों, ये रिपोर्ट छह कारकों पर आधारित है। पहली, प्रति व्यक्ति सकल घरेलू उत्पाद जीडीपी पर कैपिटा, सामाजिक अवलंबन, सोशल सपोर्ट, स्वस्थ जीवन प्रत्याशा, हेल्दी लाइफ एक्सपेक्टेंसी, चौथा है जीवन में विकल्प चुनने की स्वतंत्रता, freedom to make life choices, छठ पांचवा है उदारता और छठा है भ्रष्टाचार बोध। इस रिपोर्ट में कुल एक सौ सैंतीस देशों को रैंक प्रदान की गई है। इस वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट 2023 में रैंकिंग हेतु वर्ष 2020 से वर्ष 2022 तक के तीन वर्ष तक के जो गैलप वर्ल्ड पोल के डेटा है उसका इस्तेमाल किया गया है। देखिए, इस रिपोर्ट में लगातार छठी बार फिनलैंड जो है सर्वाधिक प्रसन्न देशों की सूची में पहले स्थान पर है। तो नंबर एक पे फिनलैंड है, दूसरे पे डेनमार्क है, तीसरे पे आइसलैंड, चौथे पे इसराइल, पांचवें पे नीदरलैंड है। वहीं सबसे कम प्रसन्न देशों में सबसे लास्ट पोजीशन 137 नंबर पे अफगानिस्तान है, 136 पे लेबनान है, 135 पे शियर सिएरा लियोन है, 134 पे जिम्बाब्वे और 133 पे कांगो लोकतांत्रिक गणराज्य है। तो लास्ट का याद रखिए अफगानिस्तान का। और इस वर्ल्ड हैप्पीनेस इंडेक्स जो रिपोर्ट है इसमें 2023 की जो रिपोर्ट है इसमें भारत को 126वां स्थान दिया गया है, 126वां स्थान दिया गया है, जबकि 2022 में भारत को 136वां स्थान दिया गया था। मतलब कि 10 अंकों का सुधार दर्ज किया है भारत ने, 10 स्थानों का। लद्दाख एवं मयूरभंज टाइम पत्रिका के 50 महानतम स्थानों की सूची 2023 में शामिल। लद्दाख और मयूरभंज जो है ये टाइम पत्रिका के 50 महानतम स्थानों की सूची में शामिल है। तो देखिए 16 मार्च 2023 को टाइम पत्रिका ने 50 महानतम स्थलों की सूची जारी की। इस सूची में भारत के दो स्थलों, केंद्र शासित प्रदेश लद्दाख तथा ओडिशा के मयूरभंज जिले को शामिल किया गया है। ये 50 स्थल वर्ष 2023 में घूमने के लिए विश्व के श्रेष्ठ स्थल हैं। मयूरभंज के बारे में बात करें, मयूरभंज मयूरभंज ओडिशा का एक जिला है जो मुख्यतः विलक्षण बाघ तथा प्राचीन मंदिरों के लिए प्रसिद्ध है। यहाँ इसे सिमलीपाल राष्ट्रीय पार्क में काले बाघ पाए जाते हैं। इसके अतिरिक्त यहाँ एशियाई हाथी एवं बाघ टाइगर, बंगाल टाइगर भी पाए जाते हैं। मयूरभंज का छाऊ नृत्य यूनेस्को की अमूर्त सांस्कृतिक विरासत सूची में शामिल है, जबकि केंद्र शासित प्रदेश लद्दाख अपने अल्पाइन भू प्रदेश तथा तिब्बती के बौद्ध संस्कृति के लिए प्रसिद्ध है।
हाल ही में भारत का पहला डार्क स्काई अभ्यारण्य जो है वो लद्दाख के चांगथांग वन्यजीव अभ्यारण्य के अधिकांश हिस्से में हेनले गांव में स्थापित किया गया है। अगला है वैश्विक आतंकवाद सूचकांक 2023 के बारे में। तो 14 मार्च 2023 को Institute for Economics and Peace के द्वारा वैश्विक आतंकवाद सूचकांक के दसवें संस्करण को जारी किया गया है। देखिए, यह सूच-, सूचकांक जो है विश्व के एक सौ तिरसठ देशों, एक सौ तिरसठ देशों में आतंकवाद के प्रभाव का अध्ययन एवं विश्लेषण करता है। इसमें जीटीआई 2023 के अनुसार वर्ष 2022 में आतंकवाद से मरने वालों की संख्या 6701 दर्ज की गई है, जो कि 2021 की तुलना में 9% की गिरावट को दर्शाता है। यहाँ पर हम लोग ज़्यादा नहीं, यहाँ पे जो देश हैं, जो रैंकिंग है उसको यहाँ पर देखते हैं हम लोग। देखिए, पहले नंबर पे इसमें आतंकवाद सर्वाधिक प्रभावित शीर्ष जो पांच देश हैं, इसमें आपका अफगानिस्तान नंबर एक पे है, बुर्किना फासो दो पे है, सोमालिया तीसरे पे है, माली चौथे पे है और सीरिया पांचवें पे है। वहीं आतंकवाद से प्रभावित जो ब्रिक्स देश हैं, जो पांच देश हैं, इसमें देखें रैंक किसकी है, तो ब्राज़ील 85 पे है, रूस 45, 44 पे है, सॉरी 45 पे है, भारत 13 नंबर पे है, चीन तिरानवे पे है, दक्षिण अफ्रीका 79, उन्यासी नंबर पे है। तो इसमें सबसे खराब रैंकिंग किसकी है? भारत की। मतलब ये आतंकवाद से प्रभावित ब्रिक्स देशों में सबसे अधिक प्रभावित देश भारत है। यहाँ ध्यान दीजिएगा कि भारत को इसमें कौन सा स्थान दिया गया है, तेरहवां स्थान दिया गया है। अंतर्राष्ट्रीय शस्त्र हस्तांतरण प्रवृत्तियां 2022 के बारे में बात करें तो 13 मार्च 2023 को Stockholm International Peace Research Institute SIPRI द्वारा अंतर्राष्ट्रीय शस्त्र हस्तांतरण प्रवृत्तियां 2022 नामक रिपोर्ट प्रकाशित की गई। वर्ष 2018-22 में प्रमुख शस्त्रों के अंतर्राष्ट्रीय हस्तांतरण की मात्रा में वर्ष 2013-17 की तुलना में 5.1% की कमी दर्ज की गई है। वर्ष 2018 से 22 की अवधि में विश्व के पांच सबसे बड़े हथियार निर्यातक जो बेचते हैं वो कौन से रहे हैं, तो नंबर एक पर संयुक्त राज्य अमेरिका है, दूसरे पे रशिया, तीसरे पे फ्रांस, चौथे पे चीन है और पांचवें पे जर्मनी है। देखिए, संयुक्त रूप से ये पांचों देश वर्ष 2018 से 22 में प्रमुख शस्त्रों के कुल निर्यात के 76% के लिए उत्तरदायी रहे हैं। वहीं 2018 से 22 में विश्व में शस्त्रों के सबसे बड़े निर्यातक अमेरिका का जो इसमें पूरा हिस्सा है वो 40% का रहा है, 40% का रहा है। 2018-22 की अवधि में विश्व के पांच सबसे बड़े शस्त्र आयातक जो हैं, आर्म्स इंपोर्टर खरीदार कौन से हैं? नंबर एक पे भारत है, दूसरे पे सऊदी अरब है, तीसरे पे कतर है, चौथे पे ऑस्ट्रेलिया, पांचवें पे चीन है। देखिए, और संयुक्त रूप से ये पांचों देश कुल शस्त्र आयात का 36% हिस्से के लिए उत्तरदायी हैं। भारत विश्व में शस्त्रों का सबसे बड़ा आयातक है। भारत जो है 2013 से 17 के मुकाबले 2018 से 22 में भारत के कुल आयात में 11% की कमी दर्ज की गई है। रूस 2018-22 में विगत वर्षों के बाद भारत का सबसे बड़ा हथियार आपूर्ति करता है और जो भारत हथियार खरीदता है उसमें से 45% जो हथियार है वो रशिया से खरीदता है।
दूसरे नंबर पे हथियार आपूर्ति करना करता में जो है फ्रांस है, तीसरे पे अमेरिका आता है। वहीं 2017 से 21 के मध्य भारत जहां शीर्ष 25 शस्त्र निर्यातकों में शामिल था, वहीं 2018 से 22 में भारत इस सूची से बाहर है, मतलब बेचने वालों में पहले 25 में शामिल था, अब नहीं शामिल है। रूस, फ्रांस एवं इजराइल द्वारा किए गए शस्त्र निर्यात में मुख्य प्राप्तकर्ताओं में भारत शीर्ष पर है। अगला है 95 या पंचानवेवां ऑस्कर पुरस्कार 2023 के बारे में। तो अकादमिक पुरस्कार जिन्हें ऑस्कर के नाम से भी जाना जाता है, इस प्रकार का ये जो प्रथम पुरस्कार था ऑस्कर का वितरण 16 मई उन्नीस सौ उनतीस को the Hollywood Roosevelt Hotel California में किया गया था। यह प्रतिवर्ष, यह पुरस्कार प्रतिवर्ष Academy of Motion Picture Arts and Sciences के द्वारा प्रदान किया जाता है। और अमेरिकी फिल्म निर्माता Janet Yang Academy of Motion Pictures Arts and Sciences की वर्तमान अध्यक्ष हैं। आगे चलते हैं यहाँ पर। अब देखिए इससे महत्वपूर्ण जो फैक्ट है इसके, 12 मार्च 2023 को डॉल्बी थिएटर कैलिफोर्निया के लॉस एंजल्स में पंचानबेवें अकादमी पुरस्कार के विजेताओं की घोषणा की गई। वर्ष 2022 के दौरान प्रदर्शित फिल्मों हेतु इन पुरस्कारों का वितरण किया गया है। तो देखिए पंचानवे ऑस्कर पुरस्कारों हेतु सर्वाधिक 11 नामांकन film Everything Everywhere All at Once को प्राप्त हुए, 11 नामांकन। वहीं डेनियल क्वान और डेनियल स्कीनर द्वारा निर्देशित इस फिल्म ने सर्वाधिक 7 ऑस्कर पुरस्कार अपने नाम किए हैं। मल्टीवर्स कई ब्रह्मांडों का एक काल्पनिक समूह है पर आधारित इस अमेरिकी कॉमेडी ड्रामा फिल्म को सर्वश्रेष्ठ फिल्म के ऑस्कर पुरस्कार सम्मानित किया गया है। और इस फिल्म के लिए डेनियल क्वान एवं डेनियल स्किनर्ट ने सर्वश्रेष्ठ निर्देशक का पुरस्कार जीता है। मलेशियाई अभिनेत्री मिशेल यो को Everything Everywhere All at Once में फिल्म में उनके शानदार अभिनय के लिए सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का पुरस्कार दिया गया है। मिशेल यो सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का पुरस्कार जीतने वाली पहली एशियाई महिला है, ये महत्वपूर्ण हो जाता है। अमेरिकी साइकोलॉजिकल ड्रामा the well में अभिनय हेतु ब्रेंडन फ्रेजर को जो है सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार दिया गया है। और All Quiet on the Western Front, ये जर्मनी की मूवी है, को सर्वश्रेष्ठ अंतर्राष्ट्रीय फीचर फिल्म का पुरस्कार प्रदान किया गया। अन्य विजेताओं में सर्वश्रेष्ठ सहायक अभिनेत्री का पुरस्कार Jamie Lee Curtis film Everything Everywhere All at Once के लिए, सर्वश्रेष्ठ सहायक अभिनेता Ke Huy Quan film Everything Everywhere All at Once के लिए, सर्वश्रेष्ठ डॉक्यूमेंट्री फीचर फिल्म नेवेलनी, नेवेलनी इसके निर्देशक डेनियल रोहेर हैं, सर्वश्रेष्ठ संगीत ओरिजिनल स्कोर, स्कोर के लिए All Quiet on the Western Front, सर्वश्रेष्ठ दृश्य प्रभाव के लिए विजुअल इफेक्ट के लिए Avatar the Way of Water के लिए। भारत के लिए दो ऐतिहासिक क्षण रहे। पहला, जब कार्तिकी गोंसाल्वेस द्वारा निर्देशित the elephant whisper को सर्वश्रेष्ठ डॉक्यूमेंट्री शॉर्ट फिल्म का पुरस्कार प्रदान किया गया। और दूसरा, तमिल, देखिए इसी के बारे में थोड़ा सा, तमिल भाषा, ये मूवी जो है तमिल भाषा की, इसके निर्देशक कार्तिकी गोंसाल्वेस हैं और निर्माता गुनीत मोंगा हैं। ऑस्कर पुरस्कारों के इतिहास में यह पहला अवसर था कि किसी भारतीय प्रोडक्शन कंपनी द्वारा निर्मित किसी फिल्म को ऑस्कर पुरस्कार प्राप्त हुआ हो।
ध्यातव्य की द एलिफेंट विस्पर की कहानी एक ऐसे आदिवासी जोड़े बोम्मन और विल्ली की है जो Mudumalai Mudumalai tiger reserve tiger reserve का नाम याद रखिएगा, में रहने वाले हाथी के एक अनाथ बच्चे रघु को गोद लेते हैं और उसे पाल पोस कर बड़ा करते हैं। और जो दूसरा पुरस्कार मिला है वो एस एस राजमौली द्वारा निर्देशित तेलुगु फिल्म, ध्यान रखिएगा ये जो एलिफेंट वेस्पर्स है ये तमिल मूवी है, जबकि जो ट्रिपल आर है वो तेलुगु मूवी है। तेलुगु फिल्म ट्रिपल आर के गीत नाटू नाटू को सर्वश्रेष्ठ संगीत ओरिजिनल सॉन्ग श्रेणी का ऑस्कर पुरस्कार दिया गया है। इसके संगीतकार कौन थे? एम एम किरवानी और संगीतकार चंद्र बोस थे। और इस गीत के गायक राहुल सिपलीगंज और काल भैरव रहे हैं। नाटू नाटू किसी भी भारतीय फिल्म के सर्वश्रेष्ठ मौलिक गीत का ऑस्कर जीतने वाला पहला गीत है। आगे देखते हैं, उल्लेखनीय है कि अस्सीवें गोल्डन ग्लोब अवार्ड 2023 में बेस्ट सॉन्ग मोशन पिक्चर श्रेणी में भी नाटू नाटू को विजेता घोषित किया गया था। भारतीय फिल्म निर्माता शौनक सेन द्वारा निर्देशित documentary film all that breathes documentary feature film documentary feature film श्रेणी में शॉर्टलिस्ट अंतिम पांच फिल्मों में शामिल रही, लेकिन यह ऑस्कर जीतने से चूक गई। वहीं अंतर्राष्ट्रीय फीचर फिल्म श्रेणी में प्रतिस्पर्धा हेतु पैन नलिन द्वारा निर्देशित पैन नलिन द्वारा निर्देशित गुजराती भाषा की फिल्म छेल्लो शो भारत की आधिकारिक प्रविष्टि थी। छेल्लो शो ऑस्कर पुरस्कार हेतु शॉर्टलिस्ट की गई पंद्रह फिल्मों में चयनित भी हुई, लेकिन अंतिम पांच फिल्मों में स्थान नहीं बना सकी। पंचानवे ऑस्कर पुरस्कारों में प्रसिद्ध भारतीय अभिनेत्री दीपिका पादुकोण ऑस्कर प्रस्तुतकर्ताओं या उद्घोषकों में शामिल रही हैं। ध्यातव्य कि ऑस्कर के मंच पर वर्ष 1980 पुरस्कार प्राप्तकर्ता पुरस्कार प्रस्तुतकर्ता के रूप में पहुंचने वाली पहली भारतीय अभिनेत्री जो थी वो पारसिस खम्बाटा थी। वहीं दूसरी जो थी वो प्रियंका चोपड़ा थी 2016 में। आगे चलते हैं तो ये आपकी तीसरी हो गई। अगला है लेगाटम समृद्धि सूचकांक 2023 के बारे में। तो देखिए, विश्व के विभिन्न देशों में समृद्धि के स्तरों की तुलना हेतु तो एक अंतर्राष्ट्रीय गैर सरकारी संगठन लेगाटम इंस्टीट्यूट द्वारा प्रतिवर्ष लेगाटम समृद्धि सूचकांक जारी किया जाता है। लेगाटम इंस्टीट्यूट लंदन स्थित लेगाटम कंपनी समूह के अंतर्गत एक स्वतंत्र संगठन है। देखिए, 27 फरवरी 2023 को 27 फरवरी 2023 को लेगाटम इंस्टीट्यूट द्वारा लेगाटम समृद्धि सूचकांक 2023 जारी किया गया। यह इसका सोलहवां संस्करण है। इसमें आठ क्षेत्रों के एक सौ सड़सठ देशों को शामिल किया गया है। समृद्धि सूचकांक तीन कार्य क्षेत्रों तीन कार्य क्षेत्रों मतलब थ्री डोमेन्स, बारह स्तंभों, सिक्सटी सेवन तत्वों और तीन सौ संकेतकों पर आधारित है। उल्लेखनीय है कि समृद्धि के बारह स्तंभ कौन से हैं? तो देखिए, रक्षा एवं सुरक्षा, व्यक्तिगत स्वतंत्रता, प्रशासन, सामाजिक पूंजी, निवेश परिवेश, उद्यम स्थिति, अवसंरचना एवं बाजार पहुंच, आर्थिक गुणवत्ता, रहन सहन की स्थिति, स्वास्थ्य, शिक्षा, पर्यावरण, प्राकृतिक पर्यावरण। वर्ष 2023 में विश्व समृद्धि सूचकांक के डेन, सूचकांक में डेनमार्क शीर्ष पर रहा है। इसमें डेनमार्क शीर्ष पर, जबकि दक्षिणी सूडान जो है लास्ट नंबर पे एक सौ सड़सठवें नंबर पे रहा है। तो देखिए, जो टॉप के देश हैं उनमें पहले पे डेनमार्क है, दूसरे पे स्वीडन है, तीसरे पे नॉर्वे है, चौथे पे फिनलैंड और पांचवें पे स्विट्जरलैंड है।
और वहीं भारत की बात करें तो भारत को 103वां स्थान दिया गया, 103वें स्थान पर है, जबकि 2022 में भारत सौवें स्थान पर था, मतलब तीन अंकों की गिरावट दर्ज की गई है। और इस सूचकांक में वर्ष 2023 में पश्चिमी यूरोप विश्व का सर्वाधिक समृद्ध क्षेत्र रहा है। कौन सा? पश्चिमी यूरोप, ठीक है। आर्थिक स्वतंत्रता सूचकांक 2023 के बारे में बात करें तो सर्वप्रथम वर्ष उन्नीस सौ पंचानवे में प्रकाशित आर्थिक स्वतंत्रता सूचकांक एक वार्षिक रिपोर्ट है, जिसका प्रकाशन वाशिंगटन डीसी अमेरिका स्थित विचार मंच think tank the Heritage Foundation के द्वारा किया जाता है। इसमें विश्व के देशों की आर्थिक स्वतंत्रता का मापन चार व्यक्तिगत, चार व्यापक नीतिगत क्षेत्रों में विभक्त बारह मात्रात्मक एवं गुणात्मक घटकों के आधार पर किया जाता है। ये जो चार हैं वो कौन से हैं देखिए, विधि नियम, दूसरा सरकार का आकार, तीसरा नियामक दक्षता, चौथा है खुले बाजार। देखिए 27 फरवरी 2023 को आर्थिक स्वतंत्रता सूचकांक 2023 जारी किया गया। यह इसका उनतीसवां संस्करण था। पहला संस्करण कब आया था? पहला संस्करण आपका उन्नीस सौ पंचानवे में, ये आपका उनतीसवां संस्करण था। इसके अंतर्गत एक सौ चौरासी स्वायत्त देशों की आर्थिक नीतियों एवं स्थितियों का तुलनात्मक अध्ययन प्रस्तुत किया गया है। इसमें देखिए चार देशों, कौन से? सिंगापुर, स्विट्जरलैंड, आयरलैंड तथा ताइवान को अत्यधिक उच्च आर्थिक स्वतंत्रता स्कोर प्राप्त हुआ है और उन्हें आर्थिक रूप से स्वतंत्र की श्रेणी में रखा गया है, जबकि 50 से फिफ्टी उनसठ दशमलव नौ के मध्य स्कोर प्राप्त करने वाली पैंसठ अर्थव्यवस्थाओं को प्रायः गैर स्वतंत्र, मोस्टली अनफ्री की श्रेणी में रखा गया है। तो इसमें जो है भारत, ब्राजील और रूस जैसी प्रमुख अर्थव्यवस्थाएं इस श्रेणी में शामिल हैं। इस सूचकांक में सिंगापुर को विश्व की सबसे स्वतंत्र अर्थव्यवस्था घोषित किया गया, जबकि भारत जो है वो मोस्टली अनफ्री की कैटेगरी में है। भारत का जो स्कोर है वो 52.9 है और जो स्थान है वो कौन सा है? एक सौ इकतीसवां स्थान है। एक सौ चौरासी देशों में एक सौ इकतीसवां स्थान है, 131। आगे बात करते हैं Bharat the agriculture, Bharat the agriculture innovation mission for climate में शामिल। देखिए the agriculture innovation mission for climate, climate जो है ये संयुक्त राज्य अमेरिका, यह शॉर्ट में यहाँ देखिए A I M four C कहते हैं, संयुक्त राज्य अमेरिका एवं संयुक्त अरब अमीरात की एक संयुक्त पहल है। इस पहल की शुरुआत ग्लासगो यूके, यूके के ग्लासगो में संयुक्त राष्ट्र जलवायु परिवर्तन सम्मेलन जो कॉप ट्वेंटी सिक्स था, अभी 2022 में कॉप ट्वेंटी सेवन हुआ था, कहाँ पर हुआ था? मिस्र के शर्म अल शेख में। इससे पहले कॉप ट्वेंटी सिक्स जो हुआ था आपका यूके के ग्लासगो में, वहां पर इस पहल की शुरुआत हुई थी। देखिए A A I M four C अर्थात the agriculture innovation mission for climate पाँच वर्षों 2021 से 25 के मध्य जलवायु स्मार्ट कृषि और खाद्य प्रणालियों में नवाचार के लिए निवेश और समर्थन बढ़ाना चाहता है, ताकि भागीदारों को एकजुट करके जलवायु परिवर्तन और वैश्विक भूख की समस्या को संबोधित किया जा सके। 22 फरवरी 2023 को भारत एक आशय पत्र पर हस्ताक्षर कर इसका सदस्य बन गया या इसमें शामिल हो गया। भारत अबू धाबी में आयोजित आई टू you to समूह के पहले बिजनेस फोरम के दौरान इसमें शामिल हुआ। वर्तमान में इसमें 47 सदस्य हैं इस the agriculture innovation mission for climate में।
आगे चलते हैं, इसमें देखिए और यहाँ ध्यान दीजिएगा कि ये जो आई टू you to है इस समूह के बारे में, आई टू you to ये चार देशों का समूह, इसमें कौन कौन से हैं? तो देखिए दो आई है और दो यू हैं। एक आई इंडिया, दूसरा इजराइल, एक यू आपका यूएसए अमेरिका, दूसरा है यूएई संयुक्त अरब अमीरात। आगे चलते हैं अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा सूचकांक 2023 के बारे में। तो अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा सूचकांक अमेरिकी वाणिज्यिक संगठन यूएस चैम्बर ऑफ कॉमर्स के से संबद्ध global innovation policy centre policy centre द्वारा वर्ष 2012 से जारी किया जा रहा है। इस सूचकांक में 50 विभिन्न संकेतकों के आधार पर 55 देशों में बौद्धिक संपदा और संरचना का मूल्यांकन किया गया है। फरवरी 2023 में यूएस चैम्बर ऑफ कॉमर्स के वैश्विक नवाचार नीति केंद्र द्वारा वैश्विक बौद्धिक संपदा सूचकांक 2023 जारी किया गया। यह इस सूचकांक का ग्यारहवां संस्करण है, वार्षिक रूप से जारी किया जाता है। इस सूचकांक में विश्व की 55 अर्थव्यवस्थाओं को शामिल किया गया। तो जो टॉप के तीन देश हैं इसमें संयुक्त राज्य अमेरिका नंबर एक पे है, यूनाइटेड किंगडम दूसरे पे है, फ्रांस तीसरे पे है। और वहीं इसमें अंतिम देश जो है पचपनवें नंबर पे वेनेजुएला है, 54 पे रूस है और 53 पर अल्जीरिया है। और वहीं इन 55 देशों में भारत की स्थिति की बात करें तो भारत जो है बयालीसवें नंबर पे है, भारत बयालीसवें नंबर पे है, जबकि क्षेत्रीय दृष्टि से भारत एशिया के, एशिया में 15 देशों की सूची में बारहवें नंबर पे है। इस सूचकांक के अंतर्गत भारत को निम्न मध्यम आय वाली अर्थव्यवस्थाओं lower middle income economic economies economics की श्रेणी में शामिल किया गया है। अगला है भ्रष्टाचार बोध सूचकांक 2022 के बारे में। तो वर्ष उन्नीस सौ पंचानवे से ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल, जिसका सचिवालय बर्लिन जर्मनी में है, के द्वारा प्रतिवर्ष भ्रष्टाचार बोध सूचकांक जारी किया जाता है। देखिए भ्रष्टाचार बोध सूचकांक 2022 में 13 सर्वेक्षणों एवं विशेषज्ञ मूल्यांकनों के आधार पर 180 देशों एवं क्षेत्रों को सार्वजनिक क्षेत्रों में व्याप्त भ्रष्टाचार के स्तरों के अनुरूप रैंकिंग प्रदान की गई है। इस सूचकांक में शून्य से 100 अंकों तक विस्तारित पैमाने का प्रयोग किया जाता है, जहां शून्य का अर्थ है सर्वाधिक भ्रष्ट, हाईली करप्ट, तथा 100 का अर्थ है सर्वाधिक ईमानदार, वेरी क्लीन। तो ये ध्यान रखिएगा, शून्य क्या रिप्रेजेंट करता है और हंड्रेड क्या रिप्रेजेंट करता है। इकतीस जनवरी 2023 को ट्रांसपेरेंसी, ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल द्वारा भ्रष्टाचार बोध सूचकांक 2022 जारी किया गया। यह इसका अट्ठाईसवां संस्करण था। इस सूचकांक में डेनमार्क जो है शीर्ष स्थान पर है, जबकि सोमालिया नम-, सबसे लास्ट पे है। तो देखिए टॉप के तीन देश, डेनमार्क नंबर एक पे, फिनलैंड दूसरे पे, न्यूजीलैंड तीसरे पे है। वहीं सबसे लास्ट में सोमालिया एक सौ अस्सीवें नंबर पे है, सीरिया 178 पे और दक्षिण सूडान भी 178 पे। भारत की बात करें तो भारत 40 अंकों के साथ 85 में पचासीवें नंबर पे रहा है, पचासीवें नंबर पे रहा है, जबकि 2021 में भी जो है भारत 40 अंकों के साथ 85वें रैंक पे था। मतलब 2021 और 2022 दोनों में इसकी रैंक सेम थी, 85 रैंक में कोई सुधार नहीं हुआ है, कोई परिवर्तन नहीं हुआ है। वहीं ब्रिक्स देशों की रैंकिंग भारत के अतिरिक्त दक्षिण अफ्रीका बहत्तरवें पे है, ब्राजील चौरानवे पे है, रूस एक सौ सैंतीसवें पे है और चीन पैंसठवें नंबर पे है। ठीक है, तो इसमें देखिए आपका दक्षिण अफ्रीका और चीन की रैंक जो है भारत से बेहतर है।
भारत वासेनार व्यवस्था का अध्यक्ष। वासेनार व्यवस्था द वासेनार अरेंजमेंट एक बहुपक्षीय स्वैच्छिक निर्यात नियंत्रण व्यवस्था है। यह पारंपरिक हथियारों, दोहरे उपयोग वाली वस्तुओं एवं तकनीकों के हस्तांतरण की निगरानी करता है। वासेनार नाम द हेग नीदरलैंड में स्थित एक उपनगर के नाम पर लिया गया है। यह समझौता उन्नीस सौ पंचानवे में हस्ताक्षरित हुआ था। इस व्यवस्था की औपचारिक शुरुआत उन्नीस सौ छियानवे में होती है। इसका सचिवालय ऑस्ट्रिया के वियना में है। इस व्यवस्था में कुल बयालीस सदस्य शामिल हैं, बयालीस सदस्य शामिल हैं। 2017 में भारत इस व्यवस्था का सदस्य बना था। संयुक्त राष्ट्र के चार स्थायी सदस्य, चीन को छोड़ करके जो रूस, अमेरिका, फ्रांस, यूके हैं, इस व्यवस्था के सदस्य हैं। चीन इसका सदस्य नहीं है। एक जनवरी 2023 को भारत ने आधिकारिक तौर पर वासेनार व्यवस्था के पूर्ण सत्र की अध्यक्षता ग्रहण की। 30 नवंबर से 1 दिसंबर 2022 के मध्य वियना में वासेनार व्यवस्था की छब्बीसवीं वार्षिक पूर्व बैठक हुई थी। वहीं पर भारत को अध्यक्षता सौंपी गई। अध्यक्ष के रूप में भारत का कार्यकाल एक वर्ष, एक जनवरी 2023 से 31 दिसंबर 2023 तक रहेगा। भारत ने आयरलैंड से वासेनार व्यवस्था सत्र की अध्यक्षता ग्रहण की है। यह पहला अवसर है जब भारत किसी बहुपक्षीय निर्यात नियंत्रण व्यवस्था का अध्यक्ष बना है, तो ये महत्वपूर्ण याद, लाइन याद रखिएगा। अन्य बहुपक्षीय निर्यात नियंत्रण व्यवस्थाएं कौन सी हैं? तो जांगर समिति, जांगर समिति इसे एनपीटी निर्यातक समिति के नाम से भी जाना जाता है। वर्तमान में इसके 39 सदस्य हैं। भारत इस समिति का सदस्य नहीं है। एनएसजी न्यूक्लियर सप्लायर ग्रुप यह परमाणु आपूर्तिकर्ता देशों का समूह है। इसकी स्थापना उन्नीस सौ चौहत्तर में की गई थी। वर्तमान में 48 सदस्य हैं इसमें, 48 सदस्य हैं। और वहीं ऑस्ट्रेलिया समूह, देखिए इसमें न्यूक्लियर सप्लायर ग्रुप में जो है भारत शामिल नहीं है, ठीक है, इसमें चीन है, भारत नहीं है। ऑस्ट्रेलिया समूह यह विश्व के देशों का एक अनौपचारिक मंच है। इसकी स्थापना उन्नीस सौ पचासी में हुई। वर्ष 2018 में भारत इस समूह का सदस्य बना। वर्तमान में इसके सदस्यों की संख्या 43 है। मिसाइल प्रौद्योगिकी नियंत्रण व्यवस्था एमटीसीआर, तो देखिए इसकी स्थापना उन्नीस सौ सतासी में हुई थी। 2016 में भारत का सदस्य बना। वर्तमान में इसके सदस्यों की संख्या 35 है। तो देखिए भारत जो है आपका वासेनार में शामिल है, ऑस्ट्रेलिया समूह में शामिल है, मिसाइल प्रौद्योगिकी नियंत्रण व्यवस्था में शामिल है, परंतु एनएसजी में शामिल नहीं है, ये ध्यान रखिएगा। मानव स्वतंत्रता सूचकांक 2022 के बारे में बात करें तो मानव स्वतंत्रता सूचकांक जो है ये जारी कौन करता है? इसे वाशिंगटन डीसी स्थित कैटो इंस्टीट्यूट और कनाडा के फ्रेजर इंस्टीट्यूट के द्वारा द्वारा संयुक्त रूप से इसको जारी किया गया, ठीक है, जनवरी 2023 में। यह इस सूचकांक का आठवां वार्षिक संस्करण रहा है, आठवां वार्षिक जो है संस्करण रहा है। इस मानव स्वतंत्रता सूचकांक 2022 में वर्ष 2020 के उपलब्ध आंकड़ों के आधार पर एक सौ पैंसठ देशों को शामिल किया गया है। इसमें शीर्ष तीन देश कौन से? पहले नंबर पर स्विट्जरलैंड है, दूसरे पे न्यूजीलैंड है, तीसरे पे एस्टोनिया है। स्विट्जरलैंड, न्यूजीलैंड, न्यूजीलैंड और एस्टोनिया। और वहीं पे शीर्ष 10 एशियाई देश इसमें कौन से हैं? तो देखिए सिंगापुर नंबर एक पे है, तिमोर लेस्ते आपका दूसरे पे है ऑस्ट्रेलिया के ऊपर और इंडोनेशिया के नीचे ये देश है। मलेशिया तीसरे पे है, नेपाल चौथे पे है, इंडोनेशिया पाँचवें पे है, भूटान छठे पे, फिलीपींस सातवें पे है, थाईलैंड आठवें पे, श्रीलंका नौवें पे और भारत इसमें दसवें पे है। भारत दसवें पे है एशिया, दक्षिण एशियाई देशों में। ईरान सी एच डब्ल्यू अर्थात commission on the status of women से बाहर हो गया है। तो महिलाओं की स्थिति पर आयोग जो है C H W commission on the state of women लैंगिक समानता को बढ़ावा देने और महिलाओं के सशक्तिकरण के लिए विशेष रूप से समर्पित एक प्रमुख वैश्विक अंतर सरकारी निकाय है। इसकी स्थापना वर्ष 1946 में की गई थी। संयुक्त राष्ट्र आर्थिक एवं सामाजिक परिषद का एक कार्यात्मक आयोग है यह। संयुक्त राष्ट्र के 45 सदस्य राष्ट्र किसी एक समय पर इस आयोग के सदस्य के रूप में कार्य करते हैं। 45 सदस्य राष्ट्रों में से प्रत्येक का एक प्रतिनिधि इस आयोग में शामिल होता है, जिसका चुनाव आर्थिक एवं सामाजिक परिषद द्वारा समान भौगोलिक वितरण के आधार पर किया जाता है। इस सदस्यों का चुनाव चार वर्ष की अवधि के लिए किया जाता है। भारत भी सी एच डब्ल्यू का सदस्य जिसका कार्यकाल वर्ष 2025 तक है। 14 दिसंबर 2022 को संयुक्त राष्ट्र आर्थिक और सामाजिक परिषद ने ईरान को शेष कार्यकाल के लिए महिलाओं की स्थिति पर संयुक्त राष्ट्र आयोग से बाहर करने का प्रस्ताव पारित किया। देखिए, ईरान का जो कार्यकाल था 2022 से 2026 तक था, ठीक है। संयुक्त राज्य अमेरिका द्वारा प्रस्तुत प्रस्ताव के पक्ष में उनतीस देशों ने मतदान किया था, जबकि भारत ने इस मतदान में पार्टिसिपेट नहीं किया था। देखिए, उल्लेखनीय है कि सितंबर 2022 में 22 वर्षीय ईरानी महिला महसा अमीनी को मोरलिटी पुलिस द्वारा हिरासत में लिया गया। उन पर सरकारी मानकों के अनुरूप हिजाब न पहनने का आरोप लगा था। उन्हें पीटा गया, जिससे उनकी हिरासत में मौत हो जाती है। इस घटना के फलस्वरूप ईरान में व्यापक स्तर पर विरोध प्रदर्शन होते हैं। इन प्रदर्शनों को दबाने के लिए ईरान की पुलिस ने क्रूर कार्रवाई की और इसी के परिणाम स्वरूप जो है ईरान को इस संगठन से बाहर किया गया है। विश्व प्रतिभा रैंकिंग 2022 के बारे में बात करें तो वर्ष 2013 से प्रतिवर्ष विश्व प्रतिभा रैंकिंग का प्रकाशन इंस्टीट्यूट फॉर मैनेजमेंट डेवलपमेंट के द्वारा किया जाता है। इस रैंकिंग के तहत किसी देश में के अपनी घरेलू प्रतिभाओं के कौशल एवं योग्यता को विकसित करने की क्षमता का मूल्यांकन किया जाता है। देखिए, 8 दिसंबर 2022 को IMD international institute for management development world competitiveness centre द्वारा विश्व प्रतिभा रैंकिंग 2022 जारी किया गया है। यह इसका नौवां संस्करण है और इसमें कुल तिरसठ अर्थव्यवस्थाओं को शामिल किया गया, मध्यम एवं उच्च आय वाली। इसमें जो शीर्ष तीन देश हैं, स्विट्जरलैंड नंबर एक पे है, स्वीडन दूसरे पे है और आइसलैंड तीसरे पे है। लगातार छठवें वर्ष प्रतिभाओं को आकर्षित एवं बनाए रखने में तिरसठ देशों की रैंकिंग में स्विट्जरलैंड पहले स्थान पर है, लगातार छठे साल। इस सूचकांक में तिरसठ देशों की सूची में भारत जो है फिफ्टी टू बानवे स्थान पर है, बानवे स्थान पर है। एशिया प्रशांत क्षेत्र के देशों की रैंकिंग में सिंगापुर जो है, सिंगापुर आपका पहले स्थान पर, जबकि भारत बारहवें पर है। भारत जो है बारहवें पे एशिया प्रशांत क्षेत्र में। ऐसे जो है आपका बानवे ने फिफ्टी टू नंबर पे है। भारत की रैंक 2022 में 52 थी, 2021 में 56 थी, 2020 में 62। तो आप 2020 से देखेंगे तो लगातार रैंक जो है सुधर रही है।
आगे चलते हैं Time person of the year 2023 के बारे में। Time person of the year 2023 देखिए, सात दिसंबर 2022 को अमेरिका की प्रतिष्ठित अंतर्राष्ट्रीय पत्रिका टाइम द्वारा वर्ष 2022 के Time person of the year की घोषणा की गई। यूक्रेन के राष्ट्रपति वोलोडिमीर वोलोडिमीर जेलेंस्की तथा यूक्रेन की भावना को वर्ष स्पिरिट ऑफ यूक्रेन को वर्ष 2022 का Time person of the year घोषित किया गया है। देखिए, इन्होंने जो व्लादिमीर जेलेंस्की है, जेलेंस्की, इन्होंने मई 2019 में यूक्रेन के छठे राष्ट्रपति के रूप में पदभार ग्रहण किया था। ये पूर्व में हास्य अभिनेता एवं पटकथा लेखक रहे हैं। देखिए, यूक्रेन पर रूस के रूस के आक्रमण के दौरान उन्होंने विश्व भर में युद्धकाल के नेतृत्वकर्ता के रूप में प्रसिद्धि प्राप्त की। मार्च 2022 में उनके साहस एवं वीरता के लिए उन्हें चेक गणराज्य के सर्वोच्च राजकीय सम्मान the Order of the White Lion से सम्मानित किए जाने की घोषणा की गई। जुलाई 2022 में पोलैंड के जीवाश्म वैज्ञानिकों के समूह ने 150 मिलियन वर्ष पुराने फेदर स्टार का नामकरण वोलोडिमीर जेलेंस्की के नाम पर करने की घोषणा की। उल्लेखनीय कि फेदर स्टार समुद्री जीवों का एक विलुप्त प्रजाति होता है। दिसंबर 2022 में फाइनेंशियल टाइम्स ने भी वोलोडिमीर जेलेंस्की को पर्सन ऑफ द ईयर घोषित किया था। अन्य विजेताओं में heroes of the year the women of Iran को, entertainer of the year Blackpink the कोरियाई पॉप स्टार पॉप बैंड जो है, athlete of the year Aaron Judge अमेरिकी बेसबॉल खिलाड़ी, icon of the year Michelle Yeoh मलेशियाई अभिनेत्री, मिशोल मिशेल यो इन्हें ऑस्कर भी मिला है। Innovators of the year Gregory Robinson James Webb अंतरिक्ष दूरबीन का निर्माण करने वाली नासा की team, breakthrough artist of the year Mickey Guyton अमेरिकी गायिका है। आगे चलते हैं विश्व की फोर्ब्स विश्व की सौ सर्वाधिक सौ सर्वाधिक शक्तिशाली महिलाओं के बारे में। तो देखिए, दिसंबर 2022 में फोर्ब्स पत्रिका द्वारा विश्व की सौ सर्वाधिक शक्तिशाली महिलाओं की सूची जारी की गई। यह इस सूची का उन्नीसवां वार्षिक संस्करण है वार्षिक संस्करण है। इस सूची में यूरोपीय आयोग के अध्यक्ष उर्सुला वॉन डेर लेयन जो कि जर्मनी की हैं शीर्ष पर, जबकि यूरोपीय सेंट्रल बैंक के अध्यक्ष क्रिस्टीना लेगार्डे दूसरे स्थान पर, संयुक्त राज्य अमेरिका के उपराष्ट्रपति कमला हैरिस तीसरे स्थान पर हैं। इस सूची में यूएस की टेलर स्विफ्ट सबसे युवा शक्तिशाली महिला है, वहीं यूएस की की ही नैन्सी पेलोसी सबसे उम्रदराज 82 ईयर की शक्तिशाली महिला है। वर्ष 2022 में विश्व की सर्वाधिक शक्तिशाली महिलाओं की सूची में जॉर्जिया मेलोनी इटली की प्रथम महिला को भी शामिल किया गया है। तो इसमें इस समग्र रूप से जो सातवां स्थान, इन्हें समग्र रूप से सातवां स्थान प्राप्त हुआ है। तो देखिए, तीन की बात कर चुके हैं, चौथे नंबर पे मैरी बर्रा है अमेरिका की। अन्य के नाम की याद रखने का कोई बहुत ज़रूरत नहीं है। आगे इसमें देखते हैं, देखिए इस सूची में छह भारतीय महिलाओं ने जगह बनाई है, ये महत्वपूर्ण है। भारतीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण इस वर्ष की सूची में छत्तीसवें स्थान पर हैं और उन्हें लगातार चौथी बार इस सूची में इन्होंने जगह बनाई है। इससे पहले 2021 में सैंतीसवें पर, 2020 में इकतालीसवें और 2019 में चौंतीसवें नंबर पर थी।
इसके अतिरिक्त एचसीएल की चेयरपर्सन रोशनी नाडार मल्होत्रा 53वें नंबर पे, सेबी के अध्यक्ष माधुरी पुरी बुच 54वें नंबर पे, सेल के अध्यक्ष सोमा मंडल सड़सठवें नंबर पे, बाइकॉन के संस्थापक किरण मजुमदार शाह सतहत्तरवें नंबर पे 77 पे और नायका की संस्थापक व सीईओ फाल्गुनी नायर 89वें नंबर पे हैं। तो ये छह लोग शामिल हैं। सौ प्रेरक तथा प्रभावशाली महिलाओं की सूची 2022 बीबीसी के द्वारा जारी किया गया है। तो दिसंबर 2022 में ब्रिटिश ब्रॉडकास्टिंग कॉरपोरेशन बीबीसी द्वारा विश्व की 100 प्रेरक एवं प्रभावशाली महिलाओं की सूची 2022 जारी की गई है। इस वर्ष के संस्करण की थीम क्या रही है? प्रगति, प्रोग्रेस। यह इस सूची का दसवां संस्करण है। इस सूची का दसवां संस्करण है। सूची में उन महिलाओं को संदर्भित किया गया जिन्होंने हाल ही में महीनों, हाल के महीनों में अंतर्राष्ट्रीय मीडिया में सुर्खियां बटोरी। इस वर्ष की सूची में चार भारतीय महिलाओं, प्रियंका चोपड़ा, शिरीषा बांद्रा, ये एरोनॉटिकल इंजीनियर हैं, स्नेहा जवाले सामाजिक कार्यकर्ती तथा गीतांजलि श्री लेखिका को भी शामिल किया गया है। World wide cost of living report 2022 इसे I sorry E I U intelligence economist intelligence unit के द्वारा जारी किया गया है, ठीक है। और world wide cost of living एक अर्धवार्षिक सर्वेक्षण है, हर छः महीने पे आता है, ठीक है। यह रिपोर्ट प्रतिवर्ष जून एवं दिसंबर माह में जारी किया जाता है, तो ये दिसंबर माह का है। World wide cost of living report 2022 के आधार पर एक सौ बहत्तर शहरों को रैंक प्रदान की गई है। रैंकिंग में न्यूयॉर्क शहर को कीमतों के लिए आधार शहर के रूप में चिन्हित किया गया है। इसके सर्वेक्षण के अनुसार 2022 में सिंगापुर एवं न्यूयॉर्क विश्व में रहने के लिए सबसे महंगे शहर रहे, नंबर एक पर हैं। न्यूयॉर्क ने रैंकिंग में पहली बार शीर्ष स्थान हासिल किया है, जबकि सीरिया का दमिश्क जो है विश्व में रहने के लिए सबसे सस्ता शहर है। और वहीं पे बेंगलुरु, चेन्नई एवं अहमदाबाद, बेंगलुरु, चेन्नई, अहमदाबाद को सस, सबसे सस्ते शीर्ष दस शहरों में सूचीबद्ध किया गया है। देखिए एक सौ बहत्तर शहरों की रैंकिंग में भारतीय शहरों का स्थान क्या है? बेंगलुरु कर्नाटक का एक सौ इकसठ, तमिलनाडु का चेन्नई एक सौ चौंसठ, अहमदा गुजरात का अहमदाबाद एक सौ पैंसठ। Bharat G P A I G P A I अर्थात हिंदी में कहें तो कृत्रिम बुद्धिमत्ता पर वैश्विक साझेदारी, या इंग्लिश में कहें तो global partnership on artificial intelligence, जो कि एक अंतर्राष्ट्रीय और बहुहितधारक पहल है, इसका अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। यह सदस्य राष्ट्रों के बीच कृत्रिम बुद्धिमत्ता के क्षेत्र में सहयोग को बढ़ाने के लिए एक वैश्विक साझेदारी है। इसको आधिकारिक तौर पर 15 जून 2020 को लॉन्च किया गया था। इसका सचिवालय पेरिस स्थित आर्थिक सहयोग और विकास संगठन OECD में की गई है। इस जीपीएआई के 15 संस्थापक सदस्य कौन संस्थापक सदस्य जिनमें 14 देश भारत भी इसमें शामिल ही है। 14 देश जो अन्य जो हैं Australia, Canada, France, Germany, Bharat, Italy, Japan, दक्षिण Korea, Mexico, New Zealand, Singapore, Slovenia, United Kingdom एवं अमेरिका और एक अंतर्राष्ट्रीय संगठन यूरोपीय संघ शामिल है। तो 14 देश और एक संगठन।
वर्तमान में जीपीएआई के सदस्यों की कुल संख्या कितनी हो गई है? 29। इसके अतिरिक्त OECD, organisation of economic cooperation and development, GPAI में स्थायी पर्यवेक्षक की भूमिका निभा रहा है। दिसंबर 2020 में यूनेस्को भी जीपीआई के पर्यवेक्षक के रूप में शामिल हुआ। तो देखिए 21 से 22 नवंबर 2022 को कृत्रिम बुद्धिमत्ता पर वैश्विक साझेदारी जीपीएआई का तीसरा शिखर सम्मेलन जापान के टोक्यो में आयोजित किया गया और यहीं पर भारत को अगले एक वर्ष के लिए इसकी परिषद का अध्यक्ष नियुक्त किया गया। अध्यक्षता इसने भारत ने ग्रहण की। भारत ने यह अध्यक्षता जो है फ्रांस से ग्रहण की है। जीपीआई जो परिषद है, जीपीआई काउंसिल एक मंत्री स्तरीय निकाय है जिसमें सभी सदस्य जो हैं शामिल होते हैं। इसका जो पहला शिखर सम्मेलन हुआ था वो कनाडा के मॉन्ट्रियल में 2020 में, 21 दूसरा 21 में फ्रांस के पेरिस में, तीसरा जो है 2022 में जापान के टोक्यो में। अगला है जलवायु जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक 2023 के बारे में। तो देखिए जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक CCPI climate change performance index एक अंतर्राष्ट्रीय जलवायु परिवर्तन नीति पर पारदर्शिता को बढ़ाने का एक स्वतंत्र साधन है। इस सूचकांक का प्रकाशन वार्षिक रूप से 2005 से किया जा रहा है। इस सूचकांक के तहत 59 देशों और यूरोपीय संघ के जलवायु संरक्षण में प्रदर्शन का मूल्यांकन एवं तुलना, तुलनात्मक अध्ययन प्रस्तुत किया गया है। यह सूचकांक चार श्रेणियों में विभक्त चौदह संकेतकों में देशों के समग्र प्रदर्शन के आधार पर जारी किया जाता है। चार श्रेणियां कौन सी हैं? तो ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन, इसका कुल स्कोर का चालीस प्रतिशत जो वेटेज है, नवीकरणीय ऊर्जा का बीस परसेंट वेटेज है, ऊर्जा उपयोग का बीस परसेंट, जलवायु नीति का बीस परसेंट। चौदह नवंबर 2022 को कॉप ट्वेंटी सेवन के दौरान German Watch climate action network C A N तथा न्यू क्लाइमेट इंस्टीट्यूट के द्वारा संयुक्त रूप से जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक 2023 जारी किया गया है। यह इस सूचकांक का अट्ठारहवां संस्करण है। कौन सा संस्करण है? अट्ठारहवां संस्करण है। सीसीपीआई 2023 में शीर्ष तीन स्थानों में कोई भी देश अपना स्थान नहीं बना सका है, मतलब शीर्ष के तीन खाली चौथे नंबर पे आएगा। शीर्ष तीन स्थानों पर किसी भी देश को इसलिए स्थान नहीं दिया गया क्योंकि पेरिस समझौते के लागू होने के बाद भी किसी देश द्वारा जलवायु परिवर्तन के खतरनाक प्रभाव की रोकथाम हेतु पर्याप्त कदम नहीं उठाए गए। कोई भी देश वैश्विक तापन को 1.5 डिग्री सेंटीग्रेड की सीमा के अंतर्गत रखने के मार्ग पर अग्रसर नहीं है, अतः किसी भी देश को अत्यधिक उच्च रेटिंग प्राप्त नहीं हुई है। चौथे नंबर पे जो है वो कौन है? डेनमार्क है। डेनमार्क चौथे नंबर पे है, मतलब सर्वोच्च रैंक डेनमार्क को दी गई है। ईरान जो है इस सूची में अंतिम स्थान पे सिक्सटी थ्रीवें नंबर पे है ईरान। तो देखिए शीर्ष के जो देश हैं टॉप के थ्री खाली हैं, चौथे पे डेनमार्क, पांचवें पे स्वीडन, छठे पे चिली है, सातवें पे मोरक्को और आठवें पे भारत है। महत्वपूर्ण है कि भारत जो है शीर्ष आठ में शामिल है। ब्रिक्स देशों की स्थिति में देखें तो भारत आठवें पे है, ब्राजील अड़तीसवें पे है, चीन इक्यानवे फिफ्टी वन पे, दक्षिण अफ्रीका फिफ्टी फोर पे, सॉरी फोर्टी फोर पे, चौवालीसवें पे और रूस फिफ्टी नाइन पे। तो इनमें भारत की रैंक सबसे बेहतर है आठवें नंबर पे। जबकि 2022 की रिपोर्ट में भारत जो है दसवें स्थान पर रहा, 2021 में भी दसवें स्थान पर। तो देखिए 2021-22 में भारत दसवें स्थान पर था, अब के दो अंकों का सुधार करके आठवें स्थान पर आ गया है।
देखिए, इस सूचकांक में निर्धारित करने वाली जो चार श्रेणियां उसमें भारत की रैंक देखें तो ग्रीन हाउस गैस गैस उत्सर्जन में नौवीं रैंक है, नवीकरणीय ऊर्जा में चौबीसवीं रैंक है, ऊर्जा उपयोग में नौवीं रैंक है और जलवायु नीति में आठवीं रैंक है। आगे चलते हैं, वैश्विक प्रतिभा वैश्विक प्रतिभा प्रतिस्पर्धा सूचकांक 2022 के बारे में बात करते हैं। देखिए, 3 नवंबर 2022 को इनसीड बिजनेस स्कूल द्वारा पोर्टू लांस इंस्टीट्यूट तथा ह्यूमन कैपिटल लीडरशिप इंस्टीट्यूट के सहयोग से वैश्विक प्रतिभा प्रतिस्पर्धा सूचकांक जारी किया गया, 2022 जारी किया गया। इस सूचकांक, यह इस सूचकांक का नौवां संस्करण है, जिसका शीर्षक है the tectonics of talent in the world is the world drifting towards increase talent inequalities. देखिए, यह जो आपका वैश्विक प्रतिभा प्रतिस्पर्धा सूचकांक है 2022 में 133 देशों को शामिल किया गया। कितने? 133 देशों को शामिल किया गया है और इसमें कुल 175 शहरों को शामिल किया गया है। जो दूसरा है ग्लोबल सिटी टैलेंट कॉम्पिटिटिवनेस जो है जीसीटीआई इंडेक्स, इसमें 175 देशों को शामिल किया गया है। ठीक है, क्योंकि इसी के साथ जो वैश्विक प्रतिभा प्रतिस्पर्धा सूचकांक है, इसी के साथ वह जो है वैश्विक शहर प्रतिभा, प्रतिभा प्रतिस्पर्धा सूचकांक भी जारी किया गया है। तो जो वैश्विक प्रतिभा प्रतिस्पर्धा सूचकांक है उसमें कुल आपके 133 देश हैं और जो आपका सिटी वाला है वैश्विक शहर प्रतिभा प्रतिस्पर्धा सूचकांक, इसमें 175 शहरों को शामिल किया गया है। जो आपका जीटीसीआई अर्थात वैश्विक प्रतिभा प्रतिस्पर्धा सूचकांक 2022 में प्रथम पांच स्थानों पर नंबर एक पे स्विट्जरलैंड है, दूसरे पे सिंगापुर, तीसरे पे डेनमार्क, चौथे पे संयुक्त राज्य अमेरिका और पांचवें पे स्वीडन है। और इसमें अंतिम स्थान पे 133वें नंबर पे कांगो डेमोक्रेटिक डेमोक्रेटिक रिपब्लिक है, ये ध्यान रखिएगा। भारत की रैंक की बात करें तो भारत 101वें नंबर पे है। 133 देशों में भारत 101वें नंबर पे है। आय वर्ग कौन सा? निम्न मध्यम आय वर्ग। और क्षेत्र कौन सा? मध्य और दक्षिण एशियाई क्षेत्र। और क्षेत्रीय रैंकिंग भारत की चार है। और जो वैश्विक शहर प्रतिस्पर्धा प्रतिभा प्रतिस्पर्धा सूचकांक 2022 इसमें भारत के आठ शहरों को स्थान दिया गया। इसमें बेंगलुरु एक सौ पच्चीसवें पे है, मुंबई एक सौ पैंतीसवें पे, चेन्नई एक सौ बयालीस पे, पुणे एक सौ छियालीस पे, हैदराबाद एक सौ सैंतालीस, दिल्ली एक सौ उनसठ और कोलकाता एक सौ बासठ और सूरत एक सौ उनहत्तरवें पे है। तो कुल आठ शहर कौन शामिल है ये याद रखिएगा नाम, रैंकिंग याद रखने की आपको जरूरत नहीं है। तो बेंगलुरु, मुंबई, चेन्नई, पुणे, हैदराबाद, दिल्ली, कोलकाता, सूरत। जबकि वैश्विक शहर प्रतिभा प्रतिस्पर्धा सूचकांक 2022 में संयुक्त राज्य अमेरिका के सैन फ्रांसिस्को को शीर्ष स्थान मिला, वहीं बांग्लादेश के ढाका को अंतिम स्थान प्राप्त हुआ है। वैश्विक रिश्वत जोखिम सूचकांक 2022, तो देखिए यह सूचकांक जो चार कारकों के आधार पर देशों को अंक प्रदान करता है।
ये कारक सरकार के साथ व्यापारिक बातचीत, सरकार और सिविल सेवा में पारदर्शिता, रिश्वत प्रतिरोध तंत्र और उनका प्रवर्तन और मीडिया की भूमिका सहित नगर, नागरिक समाज की निगरानी हेतु क्षमता, ये चार कारक हैं। इसमें देशों को एक से सौ के बीच अंक प्रदान किए जाते हैं। एक का मतलब सबसे कम जोखिम और सौ का मतलब उच्चतम जोखिम का है। एक का मतलब कम, सबसे कम जोखिम और सौ का मतलब उच्चतम जोखिम। नवंबर 2022 में वैश्विक रिश्वत जोखिम सूचकांक 2022 जारी किया गया। इस सूचकांक को रिश्वत रोधी मानक निर्धारण संगठन ट्रेस द्वारा जारी किया गया। इसमें कुल एक सौ चौरानवे देशों को शामिल किया गया। इस सूचकांक के तहत समग्र स्कोर चार के साथ नॉर्वे जो है पहले स्थान पर है, नॉर्वे पहले स्थान पर है। उत्तर कोरिया जो है सबसे लास्ट 93 के साथ अंतिम स्थान पर है। तो नॉर्वे पहले नंबर पे है और आपका को, उत्तर कोरिया जो है एक सौ चौरानवे नंबर पे सबसे लास्ट में है। इस सूचकांक में भारत 86वें स्थान पर है, 86वें स्थान पर है, जबकि 2021 में 82वें नंबर पे था। मतलब 2021 में बयासीवें पे, अब छियासीवें, मतलब कि चार अंकों की गिरावट दर्ज की गई है, चार अंकों की गिरावट दर्ज की गई है। Rule of rule of law index 2022 2008 से rule of law index world justice project द्वारा प्रकाशित किया जा रहा है। 2022 का जो ये इंडेक्स है ये इसका तेरहवां संस्करण है और इसका मूल्यांकन आठ कारकों में विभक्त चौवालीस संकेतकों के आधार पर किया जाता है। 26 अक्टूबर 2022 को world justice project, world justice project द्वारा रूल ऑफ लॉ इंडेक्स जारी किया गया। यह सूचकांक विश्व के 140 देशों या क्षेत्राधिकारों में कानून के शासन का मूल्यांकन करता है। जो टॉप के तीन देश उसमें डेनमार्क नंबर एक पे, नॉर्वे दूसरे पे, फिनलैंड तीसरे पे है और अफगानिस्तान इसमें जो है सबसे लास्ट, देखिए अफगानिस्तान एक सौ अड़तालीसवें पे है, कंबोडिया एक सौ उनतालीसवें पे, सबसे लास्ट में वेनेजुला है, एक सौ चालीसवें नंबर पे वेनेजुला है, ठीक है। और सूचकांक में शामिल छह दक्षिण एशियाई देशों में नेपाल उनहत्तरवें नंबर पे, श्रीलंका चौहत्तरवें नंबर पे, भारत सतहत्तरवें नंबर पे है, क्षेत्रीय दृष्टि से तीसरे स्थान पर है, ठीक है। इसके अतिरिक्त सूचकांक में शामिल अड़तीस निम्न मध्यम आय वाले देशों की सूची में भारत जो है नौवें स्थान पर है। वैश्विक भूख सूचकांक 2022 के बारे में बात करें तो वैश्विक भूख सूचकांक का सृजन वर्ष 2006 में अंतर्राष्ट्रीय खाद्य नीति खाद्य नीति अनुसंधान संस्थान I F P R I international food policy institute के अनुसंधानकर्ताओं द्वारा किया गया था। 2018 में I F P R I ने वैश्विक भूख सूचकांक के प्रकाशन से स्वयं को अलग करने का निर्णय लिया। तब से यह सूचकांक वेल्ट हंगर हेल्प एवं कंसर्न वर्ल्ड वाइड की संयुक्त परियोजना के रूप में प्रकाशित होती है। यह सूचकांक चार संकेतकों अल्पपोषण, बाल दुबलापन, बाल दुबलापन, बाल ठिगनापन और बाल मृत्यु दर के आधार पर तैयार किया जाता है। ये ध्यान रखिएगा, महत्वपूर्ण है कि वैश्विक भूख सूचकांक किन चार संकेतकों पर आधारित होता है। अल्पपोषण मतलब अंडर नरिशमेंट, दूसरा है बाल दुबलापन चाइल्ड वेस्टिंग, तीसरा बाल ठिगनापन चाइल्ड स्टंटिंग और छठा है बाल मृत्यु दर चाइल्ड मोर्टेलिटी मोर्टेलिटी के आधार पर तैयार किया जाता है। वैश्विक भूख सूचकांक 100 आधार बिंदुओं के पैमाने पर तैयार किया जाता है, जिसमें शून्य सबसे अच्छा स्कोर माना जाता है जबकि हंड्रेड जो है सबसे खराब स्कोर माना जाता है।
इस सूचकांक में यह जो वैश्विक भूख सूचकांक है, इसके स्कोर के पाँच वर्ग बनाए गए हैं, जिनके आधार पर किसी देश में भुखमरी की तीव्रता का आकलन किया जाता है। 9.9 या उससे कम स्कोर निम्न है, लो 10 से 19.9 मध्यम 20 से चौंतीस दशमलव नौ गंभीर और 35 से उनचास दशमलव नौ भयावह और 50 से अधिक 50 से उससे अधिक चरम भयावह की स्थिति को प्रदर्शित करता है। तेरह अक्टूबर 2022 को कंसर्न वर्ल्ड वाइड तथा वेल्ट हंगर हेल्प द्वारा संयुक्त रूप से वैश्विक भूख सूचकांक 2022 जारी किया गया। यह इस सूचकांक का सत्रहवां वार्षिक संस्करण रहा है। वर्ष 2022 की रिपोर्ट खाद्य प्रणालियाँ रूपांतरण एवं स्थानीय प्रशासन विषय पर केंद्रित है। इसमें इसके अनुसार वर्ष 2021 में विश्व के 828 मिलियन लोग अल्पपोषित रहे हैं और वैश्विक भूख सूचकांक 2022 के अनुसार वैश्विक जो वैश्विक भूख जीएचआई स्कोर है वो अठारह दशमलव दो है, जो भूख की मध्यम प्रवृत्ति को दर्शाता है। क्षेत्रीय स्तर पर देखा जाए तो 2022 में विश्व में दक्षिण एशिया में भुखमरी का स्तर सर्वाधिक है। इसके बाद Africa south of the Sahara का स्थान आता है और वहीं इस जीएचआई या वैश्विक भूख सूचकांक सूचकांक 2021 में वैश्विक स्तर पर मात्र एक देश सोमालिया भुखमरी की चरम भयावह स्थिति में था 2021 में, जबकि जो जीएचआई 2022 की रिपोर्ट है इसमें कोई भी देश इस श्रेणी में नहीं है, मतलब चरम भयावह की भुखमरी की चरम भयावह की श्रेणी में कोई देश नहीं है। 2021 में एकमात्र देश था सोमालिया। चार और देशों नहीं एक सेकंड, जबकि पाँच देश जो है मध्य अफ्रीकी गणराज्य, चाड, कांगो लोकतांत्रिक गणराज्य, मेडागास्कर एवं यमन भुखमरी की भयावह स्थिति का सामना कर रहे हैं और चार और देश जैसे कि बरुंडी, सोमालिया, दक्षिणी सूडान तथा सीरिया को अनंतिम रूप से भुखमरी की भयावह स्थिति में वर्गीकृत किया गया है। जीएचआई 2022 के अनुसार मध्य अफ्रीकी गणराज्य में अल्प पोषण की दर सर्वाधिक है। कहाँ पर सर्वाधिक है? मध्य अफ्रीकी गणराज्य में 52.2 परसेंट। पाँच वर्ष से कम आयु के बच्चों में ठिगनापन के मामले यमन में सर्वाधिक हैं। पाँच वर्ष से कम आयु के बच्चों में दुबलापन सर्वाधिक के सर्वाधिक मामले भारत में, ये महत्वपूर्ण याद रखिएगा। पाँच वर्ष से कम आयु के बच्चों की मृत्यु दर सोमालिया में सर्वाधिक है। वहीं 2022 की जीएचआई रिपोर्ट में विश्व के 121 देशों के जीएचआई स्कोर गणना कर उन्हें रैंक प्रदान की गई। कितने देश शामिल हैं? 121 देश शामिल हैं। ठीक है, तो इसमें देखिए वैश्विक भूख सूचकांक 2022 में 17 ऐसे देश शामिल हैं जिनका जीएचआई स्कोर 5 से कम है। इन देशों को अलग अलग व्यक्तिगत रैंक प्रदान नहीं की गई, बल्कि समूह रूप में इन्हें 1 से 17 रैंक तक सूचीबद्ध किया गया है। देखिए जो ब्रिक्स देशों की स्थिति है उसमें ब्राजील बीसवें नंबर पे है, रूसी संघ अट्ठाईसवें पे, भारत एक सौ सातवें पे है और चीन 117 रैंक समूह में है, जहाँ पे भुखमरी मतलब कोई समस्या नहीं है। दक्षिण अफ्रीका 59वें नंबर पे है। सबसे खराब पोजीशन किसकी है? भारत की है ब्रिक्स देशों में।
अंतिम पाँच जो हैं, तो अंतिम जो है उसको याद रखेगा यमन 121वें नंबर पे। तो वैश्विक भुखमरी या भूख सूचकांक 2022 में भारत की रैंक 121 देशों में 107वीं है, जबकि 2000 जी एच I 2022 में भारत का स्कोर यहाँ भुखमरी की गंभीर स्थिति को प्रदर्शित करता है। आगे बात करते हैं क्यूएस एशिया यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2023 के बारे में। तो इस रैंकिंग को ब्रिटिश कंपनी क्यूएस द्वारा प्रदर्शित किया जाता है और गौरतलब है कि यह कि वर्ष 2009 से वार्षिक आधार पर इसका प्रकाशन किया जा रहा है और यह रैंकिंग प्रत्येक वर्ष एशिया के शीर्ष विश्वविद्यालयों पर प्रकाश डालती है। 12 अक्टूबर 2022 को टाइम टाइम्स हायर एजुकेशन ने वैश्विक विश्वविद्यालय रैंकिंग 2023 जारी की है। 8 नवंबर 2022 को क्यूएस एशिया यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2023 को जारी किया गया। 12 अक्टूबर को वैश्विक विश्वविद्यालय रैंकिंग जारी किया गया टाइम हायर एजुकेशन ने, जबकि 8 नवंबर को क्यूएस एशिया यूनिवर्सिटी रैंकिंग जारी किया गया। यहाँ देखते हैं, यह इस रैंकिंग का पंद्रहवां संस्करण है। इस रैंकिंग में कुल 760 संस्थानों को शामिल किया गया। इस रैंकिंग में सर्वाधिक विश्वविद्यालय चीन के हैं 125। तो नंबर एक पे पेकिंग विश्वविद्यालय चीन का, दूसरे पे नेशनल यूनिवर्सिटी ऑफ सिंगापुर दूसरे पे है, तीसरे पे शिंगुआ विश्वविद्यालय चीन का है। इसमें 118 भारतीय विश्वविद्यालय संस्थानों को शामिल किया गया। शीर्ष 100 में जो शामिल विश्वविद्यालय संस्थान हैं वो कौन कौन से हैं? देखिए सात हैं, इसमें सात शामिल किए गए हैं। आईआईटी बॉम्बे महाराष्ट्र चालीसवें नंबर पे सबसे बढ़िया पोजीशन पे है, भारत की जो सात हैं इनमें से। दूसरे पे आईआईटी नई दिल्ली छियालीसवें नंबर पे है, तीसरे पे आईआईटी बेंगलोर, तीसरा आईआईटी बेंगलोर है 52 नंबर पे, आईआईटी मद्रास तमिलनाडु 53 पे, आईआईटी खड़गपुर पश्चिम बंगाल 61 पे, आईआईटी कानपुर उत्तर प्रदेश छठवें नंबर पे और दिल्ली विश्वविद्यालय 85 नंबर पे। टाइम्स वैश्विक विश्वविद्यालय रैंकिंग 2023 के बारे में बात करें तो देखिए इसे टाइम्स वैश्विक विश्वविद्यालय रैंकिंग ब्रिटिश पत्रिका टाइम्स हायर एजुकेशन का एक वार्षिक प्रकाशन है। वर्ष 2023 की रैंकिंग पाँच क्षेत्रों में विभक्त तेरह प्रदर्शन संकेतकों पर आधारित है। 12 अक्टूबर को 2022 को टाइम हायर एजुकेशन ने वैश्विक विश्वविद्यालय रैंकिंग 2023 जारी की है। ठीक है, ये देखिए यहाँ पे रिपीट है, ये दोनों चीज़ें हैं। वर्ष 2023 की रैंकिंग में 104 देशों एवं क्षेत्रों के कुल सत्रह सौ निन्यानवे विश्वविद्यालयों को रैंक प्रदान की गई है। वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग के 19 वर्षों के इतिहास में शामिल विश्वविद्यालयों के संदर्भ में यह सबसे बड़ा संस्करण है। समग्र रैंकिंग रैंकिंग में यूएस के सर्वाधिक एक सौ सत्रह, एक सौ सतहत्तर, वन सेवेंटी सेवन विश्वविद्यालय शामिल है। दूसरे नंबर पे जापान है 117 विश्वविद्यालय, तीसरे पे यूके है 103 विश्वविद्यालय, चौथे पे जापान है 95 और पांचवें पे भारत है 75 विश्वविद्यालय। रैंकिंग में यूनाइटेड किंगडम के ऑक्सफोर्ड विश्वविद्यालय को प्रथम स्थान दिया गया है। ऑक्सफोर्ड विश्वविद्यालय लगातार सातवीं बार पहले स्थान पर है और वहीं चीन का सिंघुआ विश्वविद्यालय, चीन का सिंघुआ विश्वविद्यालय एशिया का सर्वश्रेष्ठ विश्वविद्यालय और वर्ल्ड रैंकिंग में सोलहवें नंबर पर है। कोई भी भारतीय विश्वविद्यालय शीर्ष 200 में स्थान प्राप्त नहीं कर सका है, ये महत्वपूर्ण पॉइंट याद रखिएगा। शीर्ष 300 विश्वविद्यालय की सूची में शामिल एकमात्र भारतीय संस्थान भारतीय विज्ञान संस्थान बेंगलोर रहा है। अब नोबेल पुरस्कार 2022 के बारे में बात कर लेते हैं। तो बाईस सॉरी, इक्कीस अक्टूबर दो हज़ार, इक्कीस अक्टूबर अठारह सौ तैंतीस को स्टॉकहोम में जन्मे स्वीडिश आविष्कारक एवं उद्यमी अल्फ्रेड नोबेल नोबेल पुरस्कार के संस्थापक रहे हैं। अल्फ्रेड नोबेल की वसीयत में उल्लिखित उनकी इच्छा को पूर्ण करने हेतु वर्ष 1990 में एक निजी संस्थान के रूप में नोबेल फाउंडेशन की स्थापना की गई थी। नोबेल फाउंडेशन द्वारा प्रशासित भौतिकीय, रसायन, चिकित्सा, साहित्य तथा शांति, भौतिकी, रसायन, चिकित्सा, साहित्य तथा शांति मतलब पांच क्षेत्र के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार वर्ष 1901 से प्रदान किए जा रहे हैं, जबकि अल्फ्रेड नोबेल की स्मृति में अर्थशास्त्र के नोबेल पुरस्कार की स्थापना स्वीडिश रिक्स बैंक, स्वीडन का केंद्रीय बैंक है, ने वर्ष उन्नीस सौ अड़सठ में की थी। अर्थशास्त्र का नोबेल पुरस्कार पहली बार वर्ष उन्नीस सौ उनहत्तर में प्रदान किया गया था। तो कुल छह क्षेत्रों में जो है नोबेल प्राइज दिया जाता है, ध्यान रखिएगा, छह क्षेत्रों में, भौतिकी, रसायन, चिकित्सा, साहित्य, शांति और अर्थशास्त्र। अर्थशास्त्र का उन्नीस सौ उनहत्तर से दिया जा रहा है, बाकी को 1901 से। 10 अक्टूबर 2022 को स्टॉकहोम स्वीडन स्थित the Royal Swedish Academy of Sciences द्वारा वर्ष 2022 हेतु अर्थशास्त्र के नोबेल पुरस्कार 2022 की घोषणा की गई। यह पुरस्कार संयुक्त रूप से तीन अर्थशास्त्रियों को दिया गया है। कौन से हैं? तो एक हैं Ben S Bernanke, the Brookings Institution, Washington DC के यूएसए। दूसरे हैं संयुक्त राज्य अमेरिका की यूनिवर्सिटी ऑफ शिकागो के डगलस डब्ल्यू डायमंड। तीसरे हैं संयुक्त राज्य अमेरिका के Washington University in Saint Louis के फिलिप एच डाइविक। इन तीन लोगों को दिया गया है। इन तीन अर्थशास्त्रियों को दिया क्यों गया है? बैंकों और वित्तीय संकट पर शोध के लिए दिया गया है। नोबेल शांति पुरस्कार की बात करें 2022 की, तो 7 अक्टूबर 2022 को ओस्लो स्थित ओस्लो नॉर्वे स्थित द नॉर्वेजियन नोबेल कमेटी द्वारा 2022 के नोबेल शांति पुरस्कार की घोषणा की गई। यह पुरस्कार एक व्यक्ति तथा दो संगठनों को प्रदान किया गया है। कौन किसको दिया गया है? तो देखिए, व्यक्ति के रूप में एलेस बिलिया बियालियात्स्की को और संगठन के रूप में मेमोरियल और सेंटर फॉर सिविल लिबर्टीज को। एलेस बिलियात्स्की बेलारूस के मानवाधिकार कार्यकर्ता हैं। इन्होंने वर्ष उन्नीस सौ छियानवे में बेलारूस में हुए विवादास्पद संवैधानिक संसाधनों संशोधनों की प्रतिक्रिया स्वरूप बायसना नामक संगठन की स्थापना की थी। मेमोरियल एक मानवाधिकार संगठन है। इसकी स्थापना वर्ष उन्नीस सौ सतासी में पूर्व सोवियत संघ में की गई थी। ये रशिया संबंधित है, ठीक है। इसके अतिरिक्त यूक्रेन में मानवाधिकारों एवं लोकतंत्र को बढ़ावा देने के उद्देश्य से वर्ष 2007 में कीव में सेंटर फॉर सिविल लिबर्टीज की स्थापना की गई थी। तो इन तीनों को जो है नोबल शांति दिया गया है। साहित्य के क्षेत्र में नोबल पुरस्कार 2022 तो 6 अक्टूबर 2022 को स्टॉकहोम स्थित द स्वीडिश एकेडमी द्वारा 2022 हेतु साहित्य के नोबल की घोषणा की गई। यह जो पुरस्कार दिया गया है वो बयासी वर्षीय फ्रांसीसी लेखिका एनी अर्नो को दिया गया है। साहित्य का नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाली ये पहली फ्रांसीसी महिला है, जबकि समग्र रूप से सत्रहवीं महिला हैं। इनका प्रथम उपन्यास लेस आर्मोरियस वाइडिस है, ये फ्रेंच भाषा में लिखा गया है। इनके अन्य पुरस्कारों, अन्य उपन्यासों में a man, a man's place, a woman's story, the years इत्यादि हैं। रसायन विज्ञान का नोबेल पुरस्कार की बात करते हैं तो देखिए यह संयुक्त रूप से तीन वैज्ञानिकों को दिया गया है। कौन कौन? कैरोलो, कैरोलिन आर बर्टोजी, ये अमेरिका के स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर हैं। वहीं दूसरे दूसरे जो हैं डेनमार्क के यूनिवर्सिटी ऑफ कोपेनहेगन के मोर्टन मेल्डल मेल्डल को और अमेरिका के स्क्रिप्स रिसर्च के के बैरी शार्पलेस को, इन तीन लोगों को दिया गया है। इन तीन वैज्ञानिकों को यह पुरस्कार क्विक केमिस्ट्री तथा बायो आर्थोगोनल केमिस्ट्री के विकास के लिए दिया गया है। बैरी शार्पलेस और मोर्टन मेल्डल को जो है ने रसायन विज्ञान के एक नए कार्यात्मक रूप में क्लिक केमिस्ट्री की आधारशिला रखी है। कैरोलिनी, कैरोलिन बार्टोजी ने क्लिक केमिस्ट्री को एक नया आयाम तक पहुंचाया और जीवित जीवधारियों पर इसका प्रयोग करना आरंभ किया। देखिए, कैरोलिन ने बायो आर्थोगोनल अभिक्रियाओं का विकास किया जो जीवित जीवधारियों के अंदर कोशिकाओं के सामान्य रसायन शास्त्र को बाधित किए बिना संचालित होता है। उल्लेखनीय क्या दूसरा अवसर है जब बैरी शार्पलेस को रसायन विज्ञान के नोबेल पुरस्कार सम्मानित किया गया है। इसके पूर्व इन्हें 2001 में रसायन विज्ञान का नोबेल पुरस्कार प्राप्त हो चुका है। किसे प्राप्त हो चुका है? तो बैरी शार्पलेस को। बैरी शार्पलेस ये अमेरिका के हैं, ठीक है। तो इस प्रकार से रसायन विज्ञान के नोबेल पुरस्कार को दो बार जीतने वाले ये दूसरे वैज्ञानिक हैं। पहले कौन थे? फ्रेडरिक, यूके के फ्रेडरिक सेंगर थे। उन्होंने पहली बार उन्नीस सौ अट्ठावन में जीता था, फिर दूसरी बार 1980 में। भौतिक का नोबेल नोबेल पुरस्कार 2022 की बात करें तो इसमें भी तीन वैज्ञानिकों को दिया गया है संयुक्त रूप से। पहला है फ्रांस के एलन एस्पेक्ट एस्पेक्ट, अमेरिका के जॉन एफ क्लॉजर और ऑस्ट्रिया के एंटोन जिलिंगर को। इन तीन वैज्ञानिकों को यह पुरस्कार क्वांटम मैकेनिक्स के एक विचित्र गुण, आपस में गुथे हुए फोटॉन पर किए गए प्रयोगों और वेल असमानता नियम के उल्लंघन को स्थापित करने और क्वांटम सूचना विज्ञान में क्रांति लाने के लिए प्रदान किया गया है। इन तीन वैज्ञानिकों ने एंटेंगल्ड क्वांटम अवस्था पर क्रांतिकारी प्रयोग संचालित किए हैं। चिकित्सा विज्ञान का नोबेल पुरस्कार की बात करें तो इसे यह पुरस्कार स्वीडन के स्वाते पाबो को दिया गया है। स्वीडन के स्वाते पाबो को दिया गया है। उन्हें यह पुरस्कार विलुप्त मानवनुमा या आदि मानव प्रजातियों के जीनोम तथा मानव विकास से संबंधित उनकी खोजों के लिए प्रदान किया गया है। इन्होंने नियंडरथल के जीनोम की संरचना का मापन किया जो वर्तमान समय के मनुष्य के लिए विलुप्त पूर्वज या संबंधी हैं। इन्होंने पूर्व में अज्ञात देनिसोवा नामक मानवनुमा प्रजाति की खोज की थी। पाबो की महत्वपूर्ण खोजों ने विज्ञान की एक नई शाखा को जन्म दिया जिसे पेलियोजीनोमिक्स कहते हैं। पेलियोजीनोमिक्स कहते हैं। आगे बात करते हैं, म्यांमार एफएटीएफ की ब्लैक सूची में शामिल हुआ। फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स वैश्विक मनी लॉन्ड्रिंग और आतंकी वित्त पोषण पर नजर रखने वाली एक संस्था है। वर्ष उन्नीस सौ नवासी में पेरिस में आयोजित जी सेवन शिखर सम्मेलन में शामिल राष्ट्रों की पहल पर एफएटीएफ की स्थापना हुई। इसमें वर्तमान में कुल 39 सदस्य हैं, जिसमें दो क्षेत्रीय संगठन हैं। इंडो इंडोनेशिया एफएटीएफ का एकमात्र पर्यवेक्षक देश है। भारत वर्ष 2010 से एफएटीएफ का सदस्य देश है और 24 फरवरी 2023 को एफएटीएफ ने रूस की सदस्यता को निलंबित कर दिया है। तो अक्टूबर 2022 में फ्रांस की राजधानी पेरिस में एफएटीएफ की पूर्ण बैठक संपन्न हुई, जिसकी अध्यक्षता सिंगापुर के केटी राजकुमार के द्वारा की गई। के सिंगापुर के केटी राजा कुमार के द्वारा की गई है। ठीक है, ध्यान रखिएगा, ये सिंगापुर के हैं ना कि भारत के, नाम से कंफ्यूज मत होइएगा। इस बैठक में म्यांमार की एफएटीएफ की ब्लैक सूची को शामिल किया गया। म्यांमार को एफएटीएफ की ब्लैक सूची में शामिल किया गया। उल्लेखनीय कि म्यांमार के अतिरिक्त ईरान और Democratic People's Republic of Korea, उत्तर कोरिया ब्लैक सूची में शामिल हैं। ध्यातव्य है कि ब्लैक सूची को आधिकारिक रूप से high risk jurisdiction subject to call for action के नाम से जाना जाता है। इसके अतिरिक्त कांगो लोकतांत्रिक गणराज्य, मोजाम्बिक और तंजानिया को इसकी ग्रे सूची में शामिल किया गया, जबकि पाकिस्तान और निकारागुआ को ग्रे सूची से बाहर कर दिया गया है। देखिए, ग्रे सूची को आधिकारिक तौर पर जुरिडिक्शन अंडर इंक्रीज मॉनिटरिंग के नाम पर जाना जाता है। वैश्विक नवाचार सूचकांक 2022 के बारे में बात करते हैं तो देखिए, वर्ष 2007 से वैश्विक नवाचार सूचकांक का प्रकाशन प्रतिवर्ष किया जा रहा है। इस सूचकांक का प्रकाशन विश्व बौद्धिक संपदा संगठन W I P O, World Intellectual Property Organization के द्वारा किया जाता है। डब्ल्यू I P O द्वारा इस सूचकांक का प्रकाशन the पोर्टलुइस पोर्टुलन्स इंस्टीट्यूट की भागीदारी में किया गया है। साथ ही सूचकांक के प्रकाशन में कॉर्पोरेट नेटवर्क भागीदारों जैसे कि Confederation of Indian Industry, Brazilian National Confederation of Industry, Ecopetrol Colombia का तथा टर्किश एक्सपोर्टर असेंबली इत्यादि की भी सहयोगी भूमिका रही है। 29 सितंबर 2022 को वैश्विक नवाचार सूचकांक के पंद्रहवें संस्करण का प्रकाशन किया गया। इसका शीर्षक रहा है नवाचार संचालित समृद्धि का भविष्य क्या है, what is the future of innovation driven growth. तो ये शीर्षक याद रखिएगा इसका, वैश्विक नवाचार सूचकांक 2022 का। वैश्विक नवाचार सूचकांक 2022 में विश्व की कुल 132 अर्थव्यवस्थाओं के नवाचार प्रदर्शन को मापकर उन्हें रैंकिंग प्रदान की गई है। और वर्ष 2022 में स्विट्जरलैंड लगातार बारहवें वर्ष विश्व की सबसे नवाचारी अर्थव्यवस्था रही है और चीन को ग्यारहवां स्थान प्राप्त हुआ है। इसमें चीन को ग्यारहवां स्थान प्राप्त हुआ है, जो शीर्ष 30 देशों में शामिल एकमात्र मध्यम आय वाली अर्थव्यवस्था है।
तो देखिए, नंबर एक पे स्विट्जरलैंड है, दूसरे पे संयुक्त राज्य अमेरिका, तीसरे पे स्वीडन है, चौथे पे यूनाइटेड किंगडम है और पांचवें पे नीदरलैंड स्थित है। वैश्विक नवाचार सूचकांक 2022 में भारत ने चालीसवीं रैंक स्थान, चालीसवीं रैंक प्राप्त की है, चालीसवें नंबर पे है। दो हज़ार इकतालीस, दो हज़ार इक्कीस में छियालीसवें नंबर पे था, 2022 में चालीसवें पे, 2021 में छियालीसवें पे, मतलब कि छः अंकों, छः कह सकते हैं रैंक की ग्रोथ हुई है भारत के, जो अभी तक की भारत की सर्वश्रेष्ठ रैंकिंग है। उल्लेखनीय है कि तुर्की सैंतीसवें नंबर पे, भारत चालीसवें स्थान पर पहली बार इस सूचकांक में शीर्ष चालीस देशों में शामिल है। साथ ही भारत निम्न मध्यम आयु समूह वाले देशों में तथा मध्य एवं दक्षिण एशिया के एशिया क्षेत्र में शीर्ष स्थान पर है। भारत, केन्या, मालडोवा तथा वियतनाम ने रिकॉर्ड लगातार बारहवें वर्ष इनोवेशन अचीवर का खिताब हासिल किया है। भारत, केन्या, मालडोवा, वियतनाम। 2022 में पहली बार इंडोनेशिया पचहत्तरवें स्थान, उज्बेकिस्तान बयासीवें स्थान, पाकिस्तान सत्तासीवें स्थान को इनोवेशन, इनोवेशन अचीवर का दर्जा हासिल हुआ है 2022 में। वैश्विक नवाचार सूचकांक 2022 के तहत वर्ष 2022 में विश्व के सबसे बड़े विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी नवाचार क्लस्टर की भी घोषणा की गई है। वर्ष 2022 में जापान के टोक्यो योकोहामा विश्व का शीर्ष विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी हब है। विश्व के शीर्ष 100 विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी क्लस्टर में भारत के चार शहर कौन कौन से महत्वपूर्ण हैं? बेंगलुरु, दिल्ली, मुंबई, चेन्नई। बेंगलुरु, दिल्ली, मुंबई, चेन्नई शामिल हैं। वैश्विक खाद्य सुरक्षा सूचकांक 2022 के बारे में बात करते हैं तो देखिए, वैश्विक खाद्य सुरक्षा सूचकांक G F S I global food security index विकसित एवं विकासशील देशों में खाद्य सुरक्षा की स्थिति का मूल्यांकन करने वाले प्रमुख साधन है। यह सूचकांक लंदन स्थित इकोनॉमिस्ट इम्पैक्ट द्वारा डिजाइन एवं निर्मित तथा कार्टेवा एग्री साइंस द्वारा प्रायोजित किया गया है। यह सूचकांक सर्वप्रथम 2012 में जारी किया गया। इस सूचकांक के तहत विश्व के 113 देशों में खाद्य सुरक्षा का मूल्यांकन चार स्तंभों या चार पिलर के आधार पर किया, किया जाता है या चार पैरामीटर पे। कौन सा? खाद्य सामर्थ्य, फूड अफोर्डेबिलिटी, खाद्य उपलब्धता, फूड अवेलेबिलिटी, गुणवत्ता एवं सुरक्षा, क्वालिटी एंड सेफ्टी, और चौथा है स्थिरता और अनुकूलन, सस्टेनेबिलिटी एंड एडॉप्टेशन। 20 सितंबर 2022 को वैश्विक खाद्य सुरक्षा सूचकांक 2022 जारी किया गया। इसमें 113 देशों को शामिल किया गया और यह इसका ग्यारहवां संस्करण था, ग्यारहवां संस्करण रहा। इसमें शीर्ष देशों की बात करें तो देखिए, शीर्ष में आपका नंबर एक पे फिनलैंड है, दूसरे पे आयरलैंड है, तीसरे पे नॉर्वे है। और वहीं भारत की बात करें तो भारत अड़सठवें स्थान पर रहा है। भारत जो है इसमें अड़सठवें नंबर पर रहा है, जबकि 2021 में भारत इकहत्तरवें नंबर पर था, इकहत्तर से अड़सठवें नंबर पर आ गया है। ठीक है, तो इस प्रकार से तीन अंकों का या तीन रैंक का सुधार हुआ है। एशिया प्रशांत क्षेत्र में तेईस देशों की रैंकिंग में भारत का चौदहवां स्थान है और खाद्य उपलब्धता, उपलब्धता स्तंभ में भारत का स्कोर सर्वाधिक है 62.3। आगे बात करते हैं यूनेस्को, यूनेस्को के global network of learning cities में तीन भारतीय शहर शामिल किए गए हैं। तो UNESCO global network of learning cities G N L C, UNESCO institute for life, life long learning संयुक्त राष्ट्र का एकमात्र ऐसा संगठनात्मक निकाय है जिसका वैश्विक अधिदेश जीवन प्रति अधिगम है।
यहाँ पे देखते चलिए आइए, देखिए 2 सितंबर 2022 को UNESCO global network of learning cities में 44 देशों के 77 शहरों को शामिल करने की घोषणा की गई है। इन 77 शहरों में तीन भारतीय शहर भी शामिल हैं। ये तीन शहर ही हमारे लिए महत्वपूर्ण हैं, केरल का नीलांबुर, केरल का त्रिशूर और तेलंगाना का वारंगल। इस नेटवर्क में जगह बनाने वाले ये तीनों शहर भारतीय शहर देश के पहले प्रवेश करता हैं, तो इसलिए महत्वपूर्ण हो जाता है। त्रिशूर के बारे में बात करें तो यह शहर केरल की सांस्कृतिक राजधानी के रूप में लोकप्रिय है। यह अपने आभूषण उद्योग, विशेष रूप से सोने के लिए भी जाना जाता है, सोने के आभूषण। नीलांबुर, नीलांबुर का सागौन का स्थल, लैंड ऑफ टीक भी कहा जाता है इसको। यह भारत के केरल राज्य में स्थित एक पारिस्थितिकी पर्यटन गंतव्य स्थल है और वारंगल आपका तेलंगाना का शहर है। देखिए उल्लेखनीय की समानता यूनेस्को द्वारा 5 लाख में मुझसे अधिक की जनसंख्या वाले शहरों को ही इस सूची में शामिल करने पर प्राथमिकता दी जाती है। हालांकि नीलांबुर इसमें शामिल होने वाला ऐसा पहला नगर जिस, जिसकी जनसंख्या 1 लाख से भी कम है। वैश्विक लैंगिक अंतराल रिपोर्ट 2022 के बारे में बारे में देखते हैं तो देखिए वैश्विक लैंगिक अंतराल रिपोर्ट को पहली बार वर्ष 2006 में विश्व आर्थिक मंच वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम द्वारा जारी किया गया था। यह जो है रिपोर्ट चार आयामों या डायमेंशन के आधार पर मेजर की जाती है। चार कौन से हैं? आर्थिक भागीदारी और अवसर, दूसरा है शिक्षा प्राप्ति, तीसरा है स्वास्थ्य एवं उत्तरजीविता और चौथा है राजनीतिक सशक्तिकरण। देखिए 13 जुलाई 2022 को विश्व आर्थिक मंच द्वारा 16वीं वैश्विक लैंगिक अंतराल रिपोर्ट 2022 जारी की गई। इसमें 146 देशों का तुलनात्मक अध्ययन किया गया है और इनका जो एक सौ छियालीस देशों का जो वैश्विक लैंगिक अंतराल स्कोर है वो 68.1% है। तो यहाँ पर एक सेकेंड, रिपोर्ट के अनुसार वर्तमान स्थिति के अनुसार विश्व भर में व्याप्त लैंगिक अंतराल को समाप्त करने में 132 वर्ष लग जाएंगे। रिपोर्ट के अनुसार अभी तक कोई भी देश पूर्ण लैंगिक समानता को प्राप्त नहीं कर सका है। हालांकि सूचकांक में शामिल शीर्ष देशों में आइसलैंड ने न्यूनतम 90% तक लैंगिक अंतराल को समाप्त करने में सफलता प्राप्त की है। लैंगिक अंतराल को समाप्त करने के संदर्भ में उत्तरी अमेरिका विश्व का सबसे अग्रणी क्षेत्र है। आइसलैंड को लगातार तेरहवीं बार विश्व में सर्वाधिक लैंगिक समानता वाला देश घोषित किया गया। तो नंबर एक पे आइसलैंड है, दूसरे पे फिनलैंड है, तीसरे पे नॉर्वे है। और सबसे खराब प्रदर्शन किसका रहा है? तो एक सौ छियालीसवें नंबर पे अफगानिस्तान है। भारत ने अब तक अपने 62.9% लैंगिक अंतराल को समाप्त कर दिया है। भारत वर्ष 2021 की तुलना में पाँच स्थानों के सुधार के साथ वर्ष 2022 में 135वें स्थान पर रहा है, जबकि 2021 में एक सौ छप्पन देशों की सूची में एक सौ चालीसवें पे था, एक सौ इक्कीस में एक सौ चालीसवें पे था और जबकि 2022 में एक सौ पैंतीसवें पे है। तो पांच स्थानों का बढ़त हासिल की है। तो हम देखते हैं जो करंट अफेयर है सितंबर तक, मोस्टली आप सितंबर तक के करंट अफेयर को कवर करते हैं तो वो आपके आगामी परीक्षाओं के लिए सफिशियंट है और उतना ही कवर करना चाहिए। कुछ और इंपॉर्टेंट लगता है तो थोड़ा पीछे तक जा सकते हैं। तो यहाँ पे हमने जुलाई तक का देखा और थोड़ा सा यहाँ पर थोड़ी चीज़ें भारत में जो अमूर्त सांस्कृतिक विरासत है उसकी जो टेबल है, चूँकि चौदह को शामिल किया गया, इन चौदहों को जो है एक बार नाम बस देख लीजिए। तो यूनेस्को की मानवता की अमूर्त सांस्कृतिक विरासत की प्रतिनिधि सूची में शामिल जो भारतीय परंपराएं हैं, ये जीएस के पॉइंट ऑफ व्यू से महत्वपूर्ण है। देखिए, सबसे पहले शामिल किया गया था रामलीला, रामायण की परंपरा प्रस्तुति 2008 में, फिर वैदिक मंत्रोच्चार की परंपरा 2008 में, 2008 में ही तीन को शामिल किया गया था, रामलीला, वैदिक मंत्रोच्चार की परंपरा और कुट्टियम, कुट्टितम, ये संस्कृत नाट्यकला है। फिर 2009 में जो है रम्मन, ये गढ़वाल हिमालय का धार्मिक उत्सव और अनुष्ठानिक रंगमंच है। फिर 2010 में आपके तीन शामिल किए गए, मुडियट्टू केरल का अनुष्ठानिक रंगमंच एवं नृत्य नाटक है, कालबेलिया राजस्थान का लोकगीत है, छऊ नृत्य पूर्वी भारत का परम, एक परंपरागत नृत्य है जो झारखंड, उड़ीसा और पश्चिम बंगाल में प्रचलित है। लद्दाख का इसके बाद 2012 में देखिए एक शामिल किया गया, लद्दाख का बौद्ध मंत्रोच्चार, ये ट्रांस हिमालयी लद्दाख क्षेत्र जम्मू एवं कश्मीर में पवित्र बौद्ध ग्रंथों का पाठ होता है 2012 में शामिल किया गया इसको। 2013 में जो है, 2013 में आपका शामिल किया गया किसको, संकीर्तन, ये मणिपुर का अनुष्ठानिक गायन है जो ढोल वादन एवं नृत्य से संबंधित है। वहीं फिर 2014 में पंजाब के जड़ियाल गुरु के ठठेरों द्वारा पारंपरिक रूप से पीतल और तांबे से बनाए जाने वाले बर्तनों की शिल्पकला को शामिल किया गया। 2016 में दो को शामिल किया गया, योग और नवरोज, नौ वर्ष के उत्सव का आयोजन। 2017 में कुंभ मेला को और 2021 में जो है कोलकाता की दुर्गा पूजा को। तो ये टेबल आप याद रखिएगा। तो इस प्रकार से इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। इस वीडियो में इसके तीन पोर्शन, अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन, अंतर्राष्ट्रीय चुनाव एवं सत्ता परिवर्तन और अंतर्राष्ट्रीय आपदाएं, इन तीनों को इस वीडियो में कवर करेंगे। चलिए प्रारंभ करते हैं अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन से। तो इसमें पहला है कि voice of global south summit. तो 12 से 13 जनवरी 2023 के मध्य भारत द्वारा वॉइस ऑफ ग्लोबल साउथ शिखर सम्मेलन का आयोजन किया गया। यह एक नई व अनूठी पहल है। यह पहल प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास तथा सबका प्रयास विजन से प्रेरित है। इस सम्मेलन का उद्देश्य वैश्विक दक्षिण ग्लोबल साउथ के देशों को एक साथ लाना, जिससे वह एक साझा मंच पर अपने दृष्टिकोण एवं प्राथमिकताओं को साझा कर सकें। इस सम्मेलन का केंद्रीय विषय या थीम आवाज की एकता, उद्देश्य की एकता, इंग्लिश में कहें तो unity of voice unity of purpose था। यह सम्मेलन वर्चुअल प्रारूप में आयोजित किया गया। इसमें कुल 10 सत्र या सेशन शामिल थे। इन 10 सत्रों में उद्घाटन एवं समापन सत्र राष्ट्राध्यक्ष राष्ट्राध्यक्ष या शासनाध्यक्ष स्तरीय था, जिसकी मेजबानी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा की गई। इसके अतिरिक्त जो 8 सत्र थे इसमें मंत्री स्तरीय सत्र भी आयोजित किए गए। इस सम्मेलन में वैश्विक दक्षिण के 125 देशों के नेताओं व मंत्रियों ने पार्टिसिपेट किया। इस सम्मेलन के समापन के दौरान प्रधानमंत्री मोदी ने कुछ घोषणाएं की, जिनमें शामिल है आरोग्य मैत्री, दूसरा है वैश्विक दक्षिण उत्कृष्टता केंद्र global south centre for excellence, तीसरा है वैश्विक दक्षिण विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी पहल global south science and technology initiative, चौथा है वैश्विक दक्षिण युवा राजनयिक मंच global south south young diplomats forum और पांचवा है वैश्विक दक्षिण छात्रवृत्ति ग्लोबल साउथ स्कॉलरशिप।
आरोग्य मैत्री परियोजना के तहत भारत प्राकृतिक आपदाओं एवं मानवीय संकट से प्रभावित किसी भी विकासशील देश को आवश्यक चिकित्सीय आपूर्ति उपलब्ध कराएगा। अगला है संयुक्त राष्ट्र जैव विविधता सम्मेलन कॉप 15 के बारे में बात करें तो 7 से 19 दिसंबर 2022 के मध्य जैव विविधता पर अभिसमय के पक्षकारों के सम्मेलन की पंद्रहवीं साधारण बैठक का दूसरा चरण आयोजित किया गया। इस सम्मेलन का दूसरे चरण का आयोजन जो है कनाडा के मॉन्ट्रियल में किया गया। ध्यातव्य के सम्मेलन का पहला चरण चीन की मेजबानी में 11 से 15 अक्टूबर 2021 के मध्य वर्चुअल माध्यम से किया गया था। कॉप 15 के साथ ही कॉप कॉप मॉप टेन अर्थात tenth meeting of conference of the parties serving as the meeting of the parties of the Cartagena protocol on biosafety तथा N P M O four M O P four means fourth meeting of the conference of the parties serving as the meeting of the parties to the Nagoya protocol का भी आयोजन किया गया। दिसंबर 2022 में संयुक्त राष्ट्र के तत्वाधान में आयोजित कॉप 15 की अध्यक्षता चीन ने की। सम्मेलन में Kunming Montreal global biodiversity framework को अपनाया गया। जीबीएफ अर्थात ग्लोबल डाइवर्सिटी फ्रेमवर्क के अंतर्गत चार उद्देश्यों, फोर गोल एंड 23 लक्ष्य या टारगेट्स को शामिल किया गया है, जिन्हें वर्ष 2030 तक, कब तक? 2030 तक प्राप्त करना है। वर्ष 2030 तक जिन 23 लक्ष्यों को प्राप्त किया जाना है उनमें जो शामिल प्रमुख लक्ष्य है उसमें है विश्व की कम से कम 30 प्रतिशत भूमि, अंतर्देशीय जल, तटीय क्षेत्रों और महासागरों का प्रभावी संरक्षण और प्रबंधन। दूसरा, खराब हुए स्थलीय अंतर्देशीय जल और तटीय एवं समुद्री पारिस्थितिकी तंत्र के कम से कम 30 प्रतिशत की बहाली। अगला है कॉप 15 के प्रतिनिधियों ने ग्लोबल जीबीएफ अर्थात ग्लोबल बायोडाइवर्सिटी फ्रेमवर्क के भीतर लाभों के एक समान वितरण को सुनिश्चित करने के लिए एक बहुपक्षीय कोष मल्टीलैटरल फंड स्थापित करने पर सहमति व्यक्त की है। इस कोष को वर्ष 2024 में तुर्की में आयोजित होने वाले कॉप 15 में अंतिम रूप दिया जाएगा। जैव विविधता अभिसमय के बारे में बात करें, जैविक जैविक विविधता पर संयुक्त राष्ट्र अभिसमय United Nation Convention on Biological Diversity को अनौपचारिक रूप से जैव विविधता अभिसमय के रूप में जाना जाता है। यह अभिसमय 29 दिसंबर उन्नीस सौ तिरानवे को लागू किया गया। CBD convention on biological diversity जैव विविधता के संरक्षण हेतु एक अंतर्राष्ट्रीय संधि है। यह अपने हस्ताक्षर हस्ताक्षरकर्ताओं पर कानूनी रूप से बाध्यकारी है, लीगली बाइंडिंग है। सीबीडी का सचिवालय कनाडा के मॉन्ट्रियल में स्थित है। वर्तमान में एक सौ छियानवे देश सीबीडी के पक्षकार या पार्टीज हैं, जिनमें एक सौ अड़सठ देशों ने संधि पर हस्ताक्षर किया है। संयुक्त राज्य अमेरिका और वेटिकन सिटी सीबीडी के पक्षकार नहीं हैं। भारत 19 मई उन्नीस सौ चौरानवे से सीबीडी का एक पक्षकार है। आगे बात करते हैं जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन 2022 के बारे में। तो 15 पंद्रह सोलह नवंबर 2022 को जी ट्वेंटी देशों के राष्ट्राध्यक्षों या शासनाध्यक्षों का सत्रहवां शिखर सम्मेलन संपन्न हुआ। इस शिखर सम्मेलन का आयोजन इंडोनेशिया के बाली में किया गया। कोविड नाइन्टीन महामारी के शुरू होने के बाद से वैश्विक नेताओं की पूर्ण भौतिक उपस्थिति वाला यह पहला जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन था। इंडोनेशिया की अध्यक्षता में आयोजित इस शिखर सम्मेलन की जो थीम थी या केंद्रीय विषय था वो था रिकवर टुगेदर रिकवर स्ट्रॉन्गर। याद रखिएगा, थीम महत्वपूर्ण है। यह शिखर सम्मेलन तीन अंतर संबंध स्तंभों इंटरकनेक्टेड पिलर्स पर केंद्रित रहा है। पहला वैश्विक स्वास्थ्य अवसंरचना, ग्लोबल हेल्थ आर्किटेक्चर, तीसरा दूसरा है सतत ऊर्जा संक्रमण, सस्टेनेबल एनर्जी ट्रांजिशन, तीसरा है डिजिटल रूपांतरण, डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन। सत्रहवें जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भारत का प्रतिनिधित्व किया और इस सम्मेलन में भारत के जी ट्वेंटी शेरपा अमिताभ कांत थे। जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन से इतर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बाली में बाली इंडोनेशिया में अन्य जी ट्वेंटी नेताओं के साथ तमन हुतान राय गुराह राय मैंग्रोव वनों का दौरा किया एवं मैंग्रोव पौधे वहाँ वहाँ पे लगाए। देखिए, भारत इंडोनेशिया भारत जो है इंडोनेशिया की जी ट्वेंटी की अध्यक्षता के तहत मैंग्रोव अलायंस फॉर क्लाइमेट में शामिल हो गया है। उल्लेखनीय कि mangrove alliance for climate Indonesia एवं संयुक्त अरब अमीरात की एक संयुक्त पहल है। ज्ञातव्य है कि मैंग्रोव अलायंस फॉर क्लाइमेट को नवंबर 2022 में मिस्र में आयोजित सत्ताईसवें संयुक्त राष्ट्र जलवायु परिवर्तन सम्मेलन अर्थात U N F triple C COP twenty seven के दौरान लॉन्च किया गया था। एक दिसंबर 2022 को भारत ने इंडोनेशिया से जी ट्वेंटी की अध्यक्षता ग्रहण की। भारत एक दिसंबर 2022 से लेकर 30 नवंबर 2023 तक का जी ट्वेंटी की अध्यक्षता करेगा, मतलब जो अट्ठारहवां जो सम्मेलन होगा उसकी अध्यक्षता भारत करेगा। अट्ठारहवें जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन के बारे में बात करें तो 9 से 10 सितंबर 2023 को अट्ठारहवें जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन का आयोजन नई दिल्ली भारत में किया जाएगा। भारत की जी ट्वेंटी की अध्यक्षता वसुधैव कुटुंबकम या एक पृथ्वी एक कुटुंब एक भविष्य, one earth one family one future के केंद्रीय विषय पर आधारित है। यह विषय महाउपनिषद के प्राचीन संस्कृत पाठ से लिया गया है। भारत की अध्यक्षता में जी ट्वेंटी का लोगो भारत के राष्ट्रीय ध्वज के जीवंत रंगों केसरिया, सफेद, हरा तथा नीला से प्रेरित है। आगे चलते हैं इसमें देखिए, इस लोगो में भारत के राष्ट्रीय पुष्प कमल के साथ पृथ्वी को दर्शाया गया है जो चुनौतियों के बीच विकास को प्रदर्शित करता है। भारत की जी ट्वेंटी की अध्यक्षता अमृतकाल की शुरुआत का भी प्रतीक है। ध्यातव्य है कि पंद्रह अगस्त दो हज़ार बाईस को भारत की स्वतंत्रता की पचहत्तरवीं वर्षगांठ से लेकर के स्वतंत्रता की सौवीं वर्षगांठ तक की 25 वर्षीय अवधि को अमृतकाल की संज्ञा दी गई है। जी ट्वेंटी लोगों के नीचे देवनागरी लिपि में भारत लिखा गया है। भारत की अध्यक्षता में आयोजित होने वाले जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन हेतु विशेष आमंत्रित अतिथि अतिथि देशों में बांग्लादेश, मिस्र, Mauritius, Netherland, Nigeria, Oman, Singapore, Spain तथा यूएई संयुक्त अरब अमीरात शामिल हैं। भारत में जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन एवं उससे संबद्ध बैठकों का आयोजन केवल दिल्ली, नई दिल्ली तक ही सीमित नहीं है। भारत के 50 से अधिक शहरों में जी ट्वेंटी की 200 से अधिक बैठकें आयोजित की जाएंगी। उत्तर प्रदेश के लखनऊ, वाराणसी, आगरा तथा ग्रेटर नोएडा, चार राज्य याद रखिए, चार जिले याद रखिएगा उत्तर प्रदेश के, लखनऊ, वाराणसी, आगरा, ग्रेटर नोएडा में भी जी ट्वेंटी संबंधित बैठकों का आयोजन प्रस्तावित है। 11 से 12 फरवरी 2023 को जी ट्वेंटी सशक्तिकरण की पहली बैठक का आयोजन आगरा में किया गया। भारत की जी ट्वेंटी की अध्यक्षता में digital economic economy working group की प्रथम बैठक 13 से 15 फरवरी 2023 को लखनऊ में आयोजित की गई। इसके अतिरिक्त कुछ चीज़ों को और याद रखिएगा, उल्लेखनीय कि भारत वर्तमान में जी ट्वेंटी ट्रोइका का हिस्सा है। ट्रोइका में क्या होता है कि तीन देश शामिल होते हैं, एक जिसके पास अध्यक्षता होती है, एक जो पिछला वाला समिट की अध्यक्षता कर चुका है और जो अगला की अध्यक्षता करेगा। तो इस हिसाब से देखिए इसमें आपका इंडोनेशिया, भारत एवं ब्राजील, तो इंडोनेशिया कर चुका है, पहला कर चुका है 2022 में, जो वर्तमान में कर रहा है भारत है 2023 में, और जो अगला होगा 2024 में वो ब्राजील करेगा। तो ये ट्राइकोमा में ये तीन देश शामिल रहेंगे। यह प्रथम अवसर है जब जी ट्वेंटी ट्रॉइका में तीन विकासशील और उभरती अर्थव्यवस्थाएं शामिल हैं। ज्ञातव्य है कि वर्ष 2024 में जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन का आयोजन ब्राजील में था, 2025 में दक्षिण अफ्रीका में प्रस्तावित है। जी ट्वेंटी के बारे में बात करें, जी ट्वेंटी है क्या? G twenty group of twenty अंतर्राष्ट्रीय आर्थिक एवं वित्तीय व्यवस्था संबंधित मामलों पर सहयोग एवं परामर्श का एक महत्वपूर्ण अनौपचारिक मंच है। जी ट्वेंटी की स्थापना एशियाई वित्तीय संकट के बाद वर्ष उन्नीस सौ निन्यानवे में हुई थी। इसमें 19 देश और एक यूरोपीय संघ शामिल है, मतलब कुल 20 हो गए। इसमें शामिल जो 19 सदस्य देश हैं वो कौन-कौन से हैं देखिए, अर्जेंटीना, ऑस्ट्रेलिया, ब्राजील, कनाडा, चीन, France, Germany, Bharat, Indonesia, Bharat, Indonesia, Italy, Japan, Mexico, रूस, सऊदी अरब, दक्षिण अफ्रीका, दक्षिण कोरिया, तुर्की, यूके तथा संयुक्त राज्य अमेरिका। तो ये इसमें शामिल हैं। जी ट्वेंटी समूह के सभी सदस्य समग्र रूप से वैश्विक सकल घरेलू उत्पाद, जो वैश्विक जीडीपी है, के लगभग 85% का वैश्विक व्यापार के लगभग 75% का तथा विश्व के लगभग दो तिहाई जनसंख्या का प्रतिनिधित्व करते हैं। आगे चलते हैं, G twenty digital innovation alliance के बारे में बात करें तो जी ट्वेंटी दिसंबर सॉरी अट्ठाईस दिसंबर 2022 को केंद्रीय मंत्री अश्विनी वैष्णव ने भारत की जी ट्वेंटी अध्यक्षता के हिस्से के रूप में G twenty digital innovation alliance launch किया। G twenty digital innovation alliance का उद्देश्य जी ट्वेंटी देशों के साथ साथ आमंत्रित गैर सदस्य राष्ट्रों से स्टार्टअप्स द्वारा विकसित नवीन और प्रभावशाली डिजिटल तकनीकों को पहचानना, मान्यता देना और उन्हें अपनाने में सक्षम बनाना है। G twenty digital innovation alliance शिखर सम्मेलन का आयोजन अगस्त 2023 में बेंगलुरु में प्रस्तावित है। अगला है संयुक्त राष्ट्र संयुक्त राष्ट्र जलवायु परिवर्तन सम्मेलन 2022 के बारे में। तो देखिए U N F triple C के पक्षकारों के सम्मेलन का सत्ताईसवां सत्र कॉप ट्वेंटी सेवन छः से बीस नवंबर 2022 के मध्य मिस्र के शर्म अल शेख में आयोजित किया गया। कॉप ट्वेंटी सिक्स का आयोजन जो है वर्ष 2021 में यूके के यूनाइटेड किंगडम के ग्लासगो में किया गया था। कॉप ट्वेंटी सेवन में भारत ने लाइफ स्टाइल फॉर एनवायरनमेंट की विषय वस्तु पर एक पवेलियन स्थापित किया था। ज्ञातव्य है कि वर्ष 2022 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मिशन लाइफ को लॉन्च किया था। उल्लेखनीय कि नवंबर 2021 में कॉप 26 में प्रधानमंत्री ने लाइफ की अवधारणा प्रस्तुत की थी। वस्तुतः मिशन लाइफ भारत के नेतृत्व में एक वैश्विक जन आंदोलन है जो पर्यावरण की सुरक्षा के लिए व्यक्तिगत एवं सामूहिक कार्रवाई को प्रेरित करेगा। उल्लेखनीय कि मिशन लाइफ की अवधि 2022 से 2028 अवधि याद रखिएगा 2022 से 2028 है। यह मिशन व्यक्तियों एवं समुदायों को एक ऐसी जीवन स्तर को अपनाने हेतु प्रेरित करेगा जो प्रकृति के अनुकूल हो और उसे नुकसान न पहुंचाए। ऐसे जीवन स्तर को अपनाने वाले लोगों को प्रो प्लेनेट पीपुल के रूप में मान्यता दी जाएगी। कॉप ट्वेंटी सेवन के समापन पर शर्म अल शेख कार्यान्वयन योजना को अंगीकृत किया गया है, शर्म अल शेख कार्यान्वयन योजना को। कॉप ट्वेंटी सेवन के दौरान क्षति एवं नुकसान, लॉस एंड डैमेज से निपटने हेतु एक कोष या फंड की स्थापना का ऐतिहासिक निर्णय लिया गया है। यह कोष जलवायु संबंधी आपदाओं से सर्वाधिक प्रभावित सुभेद देशों, वल्नरेबल कंट्रीज को क्षति एवं नुकसान की भरपाई हेतु धन उपलब्ध कराएगा। संयुक्त राष्ट्र महासचिव एंटोनियो गुटेरेस द्वारा 3.1 बिलियन डॉलर की एक योजना की घोषणा की गई जो अगले पाँच वर्षों के अंदर पूर्व चेतावनियों, पूर्व चेतावनी प्रणालियों, अर्ली वार्निंग सिस्टम द्वारा पृथ्वी पर सभी की सुरक्षा सुनिश्चित करेगी। इस सम्मेलन के 27 वर्षों के इतिहास में पहली बार कृषि की विषय वस्तु पर एक पूरा दिन समर्पित किया गया। इस सम्मेलन के दौरान सतत रूपांतरण हेतु खाद्य एवं कृषि, food and agriculture for sustainable transformation नामक पहल को लॉन्च किया गया। यह पहल वर्ष 2030 तक कृषि एवं खाद्य प्रणालियों को रूपांतरित करने के लिए जलवायु वित्त, क्लाइमेट फाइनेंस की मात्रा एवं गुणवत्ता में सुधार पर केंद्रित है। उल्लेखनीय कि कॉप ट्वेंटी एट का आयोजन, जो अगला आयोजन होगा वो तीस नवंबर, तीस नवंबर से 12 दिसंबर 2023 के मध्य संयुक्त अरब अमीरात, संयुक्त अरब अमीरात यूएई के दुबई में होगा। अगला है बाईसवां एससीओ शिखर सम्मेलन के बारे में। तो 16 सितंबर 2022 को शंघाई सहयोग संगठन के राष्ट्राध्यक्षों की परिषद की बाईसवीं बैठक जो है उज्बेकिस्तान के समरकंद, उज्बेकिस्तान के समरकंद में आयोजित की गई। इस शिखर सम्मेलन भारत का प्रतिनिधित्व, प्रतिनिधित्व प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किया। सम्मेलन के उपरांत समरकंद घोषणा पत्र जारी किया गया। सम्मेलन के दौरान ईरान को एससीओ के स्थायी सदस्य का दर्जा प्रदान करने हेतु प्रतिबद्धता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए गए। साथ ही बेलारूस को एससीओ के सदस्य का दर्जा प्रदान करने की प्रक्रिया को आरंभ करने का निर्णय भी लिया गया है। मालदीव को शंघाई सहयोग संगठन के संवाद भागीदार, डायलॉग पार्टनर का दर्जा प्रदान करने का निर्णय भी लिया गया है। बहरीन, कुवैत एवं यूएई संयुक्त अरब अमीरात तथा म्यांमार को भी एससीओ से एससीओ के संवाद भागीदार का दर्जा प्रदान करने का निर्णय लिया गया है। बहरीन, कुवैत, यूएई तथा म्यांमार को संवाद भागीदार का, जबकि मालदीव को दिए दर्जा दिया जा चुका है। मिस्र, सऊदी अरब तथा कतर को एससीओ संवाद भागीदार का दर्जा प्राप्त प्रदान करने हेतु ज्ञापन भी हस्ताक्षरित हुए हैं, मिस्र, सऊदी अरब तथा कतर को। अगला है इसी पॉइंट है संघ, शंघाई सहयोग संगठन के सचिवालय तथा यूनेस्को के मध्य वर्ष 2023 से 27 की अवधि हेतु ज्ञापन भी हस्ताक्षरित हुए हैं।
भारत का वाराणसी को वर्ष 2022-23 में शंघाई सहयोग संगठन की पर्यटन एवं सांस्कृतिक राजधानी के रूप में घोषित करने का निर्णय लिया गया है। महत्वपूर्ण याद रखिएगा, एससीओ की पर्यटन एवं सांस्कृतिक राजधानी नामित होने वाला वाराणसी जो है पहला शहर है। वाराणसी को यह दर्जा प्रदान किए जाने के फलस्वरूप भारत और एससीओ के सदस्य देशों के बीच पर्यटन और सांस्कृतिक एवं मानवीय आदान प्रदान को बढ़ावा मिलेगा। वर्तमान में भारत एससीओ सदस्यों, एससीओ राष्ट्राध्यक्षों की परिषद का अध्यक्ष है। यह प्रथम अवसर है जब भारत एससीओ का अध्यक्ष बना है। भारत सितंबर 2022 से अगले एक वर्ष की अवधि के लिए एससीओ का अध्यक्ष है। मतलब जो नेक्स्ट बैठक होगी वो भारत में होगी। भारत द्वारा एससीओ की अध्यक्षता का केंद्रीय विषय या theme towards a secure SCO है। यहाँ सिक्योर का पूर्ण रूप क्या है? S for security for citizens, E stand for economic development, C stand for connectivity in the region, U stand for unity and R stand for respect for sovereignty and territorial integrity and E stand for environment protection. उल्लेखनीय है कि तेईसवें शिखर एससीओ शिखर सम्मेलन का आयोजन वर्ष 2023 में भारत में प्रस्तावित है। ज्ञातव्य है कि भारत की मेजबानी में 17 से 18 मार्च 2023 को वाराणसी में एससीओ पर्यटन मंत्रियों की बैठक का आयोजन हुआ। अब हम लोग बात कर लेते हैं एससीओ के बारे में। तो शंघाई सहयोग संगठन एससीओ एक आठ सदस्यीय बहुपक्षीय संगठन है। इसकी स्थापना 15 जून 2021 को शंघाई चीन में हुई थी। एससीओ के आठ सदस्य राष्ट्र जो हैं चीन, भारत, कजाकिस्तान, किर्गिस्तान, रूस, पाकिस्तान, तजाकिस्तान तथा उज्बेकिस्तान है। यहाँ ध्यान रखिएगा तुर्कमेनिस्तान का नाम स्पेशल याद रखिएगा कि तुर्कमेनिस्तान इसका सदस्य नहीं है। पूर्ण सदस्यता ग्रहण करने के इच्छुक एससीओ के चार पर्यवेक्षक राष्ट्र अफगानिस्तान, बेलारूस, ईरान तथा मंगोलिया हैं। एससीओ के छह समान भागीदार dialogue partner Armenia, Azerbaijan, Cambodia, Nepal, Sri Lanka तथा तुर्की हैं। भारत को वर्ष 2005 में एससीओ का पर्यवेक्षक का दर्जा प्रदान किया गया था, जबकि 2017 में कजाकिस्तान के अस्ताना में आयोजित एससीओ शिखर सम्मेलन में इसे पूर्ण सदस्य का दर्जा प्रदान किया गया। इसके साथ पाकिस्तान को भी पूर्ण सदस्य का दर्जा दिया गया था। पहला आई टू you to शिखर सम्मेलन तो 14 जुलाई 2022 को आई टू you to समूह के राष्ट्र शासनाध्यक्षों का पहला शिखर सम्मेलन आभासी माध्यम से आयोजित किया गया। इस शिखर सम्मेलन में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के अतिरिक्त इजराइल के तत्कालीन प्रधानमंत्री या यायर लापिड, यूएई के राष्ट्रपति शेख मोहम्मद बिन जायद अल नहान और यूएसए के राष्ट्रपति जो बाइडन शामिल हुए। तो इसमें चार देश शामिल हैं, ध्यान रखिएगा, इंडिया, इजराइल, यूएई और अमेरिका। प्रथम आई टू you to शिखर सम्मेलन खाद्य सुरक्षा संकट तथा स्वच्छ ऊर्जा पर केंद्रित रहा है। भारत के संदर्भ में दो प्रमुख संयुक्त परियोजनाओं की घोषणा की गई। पहला, भारत में एकीकृत खाद्य पार्कों की श्रृंखला series of integrated food park and across India. Second, hybrid नवी हाइब्रिड नवीकरणीय ऊर्जा परियोजना। यूएई ने भारत में एकीकृत खाद्य पार्कों की श्रृंखला विकसित करने हेतु भारत में दो बिलियन अमेरिकी डॉलर का निवेश करने की घोषणा की है। विदित हो कि यूएई वर्ष 2023 में UNESCO sorry U N F triple C COP twenty eight का मेजबान देश है।
आई टू you to समूह ने गुजरात के द्वारका में हाइब्रिड नवीकरणीय ऊर्जा परियोजना का समर्थन करने की घोषणा की है। इस परियोजना में 300 मेगावाट पवन और सौर क्षमता विंड एंड सोलर कैपेसिटी शामिल है। इस अक्षय ऊर्जा परियोजना हेतु अमेरिकी ट्रेड एंड डेवलपमेंट एजेंसी ने पहले ही व्यवहार्यता अध्ययन के लिए लगभग 330 मिलियन अमेरिकी डॉलर का वित्त पोषण किया है। यह परियोजना भारत के वर्ष 2030 तक 500 गीगावाट गैर जीवाश्म ईंधन क्षमता प्राप्त करने के लक्ष्य में योगदान देगी। आई टू you to समूह के बारे में बात करें तो आई टू you to समूह में चार देश शामिल हैं। यहाँ आई टू से मतलब है अभिप्राय भारत और इसराइल है और you to से अभिप्राय है संयुक्त राज्य अमेरिका और संयुक्त अरब अमीरात। अट्ठारह अक्टूबर 2021 को आयोजित उपर्युक्त चार देशों के विदेश मंत्रियों की बैठक के दौरान इस समूह की परिकल्पना की गई थी। चूँकि आई टू you to समूह पश्चिम एशिया व दक्षिण एशिया, पश्चिम एशिया व दक्षिण एशिया को अमेरिका से जोड़ता है, अतः इस समूह में शामिल प्रत्येक देश एक दूसरे से लाभान्वित होंगे। अड़तालीसवां जी सेवन शिखर सम्मेलन के बारे में बात करें तो 26 से 28 जून, 26 से 28 जून, ये जून का करंट अफेयर है, बहुत ज़्यादा पूछने के इसके चांसेस बहुत कम ही रहेंगे, ठीक है। हमें करंट अफेयर जो है मैक्सिमम सितंबर तक ही कवर करना चाहिए, पर एक बार थोड़ा सा इसको भी देख लेते हैं। छब्बीस अट्ठाईस जून 2022 के मध्य अड़तालीसवें जी सेवन शिखर सम्मेलन का आयोजन संपन्न हुआ। ये सम्मेलन कहाँ पे हुआ? तो जर्मनी की अध्यक्षता में हुआ। जर्मनी की अध्यक्षता में जर्मनी के श्लास एल्माउ बेवेरियन आल्प्स में संपन्न हुआ। वर्ष 2022 में यह सातवां अवसर था जब जर्मनी में जी सेवन शिखर सम्मेलन का आयोजन हुआ। इससे पहले छः बार और हो चुका है, सन याद करने की कोई जरूरत नहीं है। जी सेवन शिखर सम्मेलन 2022 में जी सेवन सदस्यों, जी सेवन में कौन कौन है? Germany, France, UK, Italy, Japan, Canada, America तथा यूरोपीय संघ के नेताओं ने पार्टिसिपेट किया। इसके अतिरिक्त जर्मनी द्वारा आमंत्रित देशों में कौन थे? अर्जेंटीना, भारत, इंडोनेशिया, सेनेगल, दक्षिण अफ्रीका, यूक्रेन, छह देश आपके आमंत्रित थे, ने भागीदार देशों के रूप में पार्टिसिपेट किया। जी सेवन शिखर सम्मेलन 2022 में भारत का प्रतिनिधित्व प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किया। उल्लेखनीय कि जर्मनी द्वारा जी सेवन की अध्यक्षता progress towards an equitable world के विषय पर के, केंद्रीय विषय पर आधारित थी। जी सेवन शिखर सम्मेलन 2022 के दौरान जलवायु संकट की वैश्विक प्रतिक्रिया के रूप में खुला एवं सहयोगी क्लाइमेट क्लब स्थापित करने पर सहमत बने। उल्लेखनीय है कि जी सेवन देशों द्वारा विश्व बैंक के सहयोग से मई 2022 में खाद्य संकट की प्रतिक्रिया स्वरूप global alliance for food security की स्थापना की थी। देखिए, एक जनवरी 2023 को जापान, तेईस से जापान जी सेवन का अध्यक्ष होगा और उनचासवां जी सेवन शिखर सम्मेलन 2023 जापान के हिरोशिमा में 19 से 21 मई 2023 के मध्य आयोजित होगा। आगे अंतर्राष्ट्रीय निर्वाचन के बारे में बात करते हैं तो देखिए, नेपाल राष्ट्रपति चुनाव 2023, 13 मार्च 2023 को नेपाली कांग्रेस पार्टी के रामचंद्र पौडेल ने नेपाल के राष्ट्रपति के रूप में पदभार ग्रहण किया है, शपथ ली है। 2008 में नेपाल के गणतंत्र बनने के बाद वह देश के तीसरे राष्ट्रपति बने। इन्होंने विद्या देवी भंडारी का स्थान लिया है। 9 मार्च कितने मतदान प्राप्त, मत प्राप्त हुए छोड़ दीजिए। देखिए 17 मार्च 2023 को जनता समाज समाजवादी पार्टी के नेता राम सहाय प्रसाद यादव नेपाल के उपराष्ट्रपति चुने गए हैं। वियतनाम राष्ट्रपति चुनाव 2023 के बारे में बात करें तो यहाँ पर जो चुनाव हुआ है, इस चुनाव में वो बैन थुयोंग वियतनाम के नए राष्ट्रपति चुने गए। इन्होंने गुमेन जुआन फुक का स्थान लिया है। सी जिनपिंग पुनः राष्ट्रपति बने हैं चीन के। तो मार्च 2023 में सी जिनपिंग तीसरी बार चीन के राष्ट्रपति बने हैं। सी जिनपिंग माओ जेडांग के बाद चीन के तीसरे, चीन के सबसे ताकतवर राष्ट्रपति हैं। सी जिनपिंग का यह कार्यकाल पाँच वर्षों का होगा। नाइजीरियाई, नाइजीरिया राष्ट्रपति चुनाव 2023, 25 फरवरी 2023 को नाइजीरिया में राष्ट्रपति चुनाव हुआ। इस चुनाव के बाद चुनाव में अहमद अदे कुनले टिनुबू जो है, इन्होंने 36.6 प्रतिशत मत के साथ जो है विजय प्राप्त की है। इनका नाम है चुनाव में बोला अहमद, पूरा नाम है बोला अहमद अदे कुनले टिनुबू। तो इन्होंने जो है 29 मई 2023 को, मतलब 29 मई को ये पदभार ग्रहण करेंगे। वर्तमान में मोहम्मद बुहारी नाइजीरिया के राष्ट्रपति हैं। आगे चलते हैं इक्वेटोरियल गिनी के प्रधानमंत्री, तो एक मई एक फरवरी 2023 को मैनुला रोका बोटे इक्वेटोरियल गिनी की प्रधानमंत्री नियुक्त हुई हैं। मैनुला रोका बोटे इक्वेटोरियल गिनी की पहली महिला प्रधानमंत्री हैं। बांग्लादेश राष्ट्रपति चुनाव फरवरी 2023 में मोहम्मद शहाबुद्दीन चुप्पू बांग्लादेश के नए राष्ट्रपति निर्वाचित हुए हैं। वे बांग्लादेश के बाईसवें राष्ट्रपति होंगे। और इन्होंने जो है अब्दुल हमीद, अब्दुल हमीद का स्थान ग्रहण किया है। साइप्रस राष्ट्रपति चुनाव 2023, तो यहाँ पे फरवरी 2023 में राष्ट्रपति चुनाव संपन्न हुआ। इसमें निर्दलीय प्रत्याशी निकोस क्रिस्टो डोलाइडस ने 51.97 प्रतिशत मतों के साथ साइप्रस के नए राष्ट्रपति चुने गए हैं। इन्होंने निकोस एनास्तासियादेस का स्थान ग्रहण किया है। चेक गणराज्य राष्ट्रपति चुनाव 2023, 28 जनवरी 2023 को चेक गणराज्य के राष्ट्रपति का चुनाव हुआ। इस चुनाव में नाटो सैन्य समिति के पूर्व अध्यक्ष पेट्रा पावेल विजयी हुए हैं और पेट्रा पावेल ने जो है मिलोश जेमन जेमन का स्थान ग्रहण किया है राष्ट्रपति के रूप में। न्यूजीलैंड के नए प्रधानमंत्री, देखिए 25 जनवरी 2023 को क्रिस हिपकिंस ने न्यूजीलैंड के इकतालीसवें प्रधानमंत्री के रूप में पदभार ग्रहण किया है। चूँकि तत् इसके पूर्व की जो प्रधानमंत्री थी जेसिंडा आर्डन ने, जेसिंडा जोशिंडा आर्डन ने अपने पद से त्यागपत्र दिया था, उसके बाद ये यहाँ के प्रधानमंत्री हुए हैं। आगे बढ़ते हैं नेपाल के प्रधानमंत्री। 26 दिसंबर 2022 को पुष्प कमल दहल प्रचंड ने नेपाल के नए प्रधानमंत्री के रूप में शपथ ग्रहण की। वह इस पद पर उन्होंने शेर बहादुर देउबा का स्थान ग्रहण किया है। और पुष्प कमल दहल प्रचंड जो है सीपीएन माओवादी दल के नेता एवं अध्यक्ष रहे हैं। इससे पूर्व वह 2008 से 9 फिर 16 से 17 तक नेपाल के प्रधानमंत्री रहे हैं। आयरलैंड आयरलैंड प्रधानमंत्री चुनाव 2022, 17 दिसंबर 2022 को आयरलैंड की संसद के निचले सदन के लिए वर्डकर को प्रधानमंत्री चुना गया है। वर्डकर का प्रधानमंत्री के तौर पर दूसरा कार्यकाल रहा है।
ध्यान दीजिएगा कि लियो वराडकर भारतीय मूल महाराष्ट्र के रहे हैं। पेरू की पहली महिला राष्ट्रपति महत्वपूर्ण हो जाता है, तो डीना बोलुआर्टे, डीना बोलुआर्टे पेरू की पहली महिला राष्ट्रपति बनी है। इससे पूर्व वह देश की फर्स्ट वाइस प्रेसिडेंट के रूप में कार्यरत थीं। इस पद पर इन्होंने पेड्रो कैस्टिला का स्थान ग्रहण किया है। फिजी आम चुनाव 2022, यहाँ पर जो आम चुनाव हुए हैं इसमें पीपुल्स अलायंस पार्टी के नेता शितिवेनी राबुका ने प्रधानमंत्री का पदभार ग्रहण किया है। इन्होंने फ्रैंक बेनीमारा, बेनीमारामा का स्थान लिया है। मलेशिया आम चुनाव 2022, तो देखिए अनवर इब्राहिम ने मलेशिया के दसवें प्रधानमंत्री के रूप में पदभार ग्रहण किया। इन्होंने इस्माइल साबरी याकूब का स्थान ग्रहण किया है। आगे बढ़ते हैं, स्लोवानिया राष्ट्रपति चुनाव 2022, तो नताशा पिर्क मुशर स्लोवानिया की प्रथम महिला राष्ट्रपति चुनी गई हैं। इन्होंने जो है पोस्ट पहोर का स्थान ग्रहण किया है। आगे चलते हैं, डेनमार्क आम चुनाव 2022, तो देखिए यहाँ पे जो आम चुनाव हुआ है उसमें सोशल डेमोक्रेट्स पार्टी विजयी रही है और इसके नेता मेटे फ्रेडरिकसेन ने प्रधानमंत्री का पदभार ग्रहण किया है। इनका प्रधानमंत्री के तौर पर दूसरा कार्यकाल है। इससे पूर्व यह 2019 में प्रधानमंत्री बने थे। मेटे फ्रेडरिकसेन डेनमार्क की दूसरी महिला और सबसे युवा प्रधान, महिला प्रधानमंत्री हैं। इजराइल विधायी चुनाव 2022, तो नवंबर 2022 में इजराइल में 120 सदस्य वाले नेसेट जो यहाँ की विधायिका है उसमें चुनाव संपन्न हुआ। तो इसमें बेंजामिन नेतन्याहू की लिकुड पार्टी को सर्वाधिक 32 सीटें मिली और फिर बेंजामिन नेतन्याहू ने इजराइल के नए प्रधानमंत्री के रूप में पदभार ग्रहण किया। इन्होंने यायर लेपिड का स्थान ग्रहण किया है। इससे पूर्व जो है उन्नीस सौ छियानवे, उन्नीस सौ निन्यानवे से उन्नीस सौ छियानवे से निन्यानवे, फिर 2009 से 2021 तक ये इजराइल के प्रधानमंत्री थे। ऋषि सुनक ब्रिटेन के नए प्रधानमंत्री। तो 25 अक्टूबर 2022 को कंजर्वेटिव पार्टी के नेता, ध्यान रखिए किस पार्टी के हैं, ये महत्वपूर्ण है, कंजर्वेटिव पार्टी के ऋषि सुनक ने ब्रिटेन के प्रधानमंत्री के रूप में पदभार ग्रहण किया है। इस पद पर।